हेलो एवरीवन, मैं Vishal Mahajan आज आपको रिवीजन सीरीज के अंदर One Shot सीरीज के अंदर लेके आया हूं matrices. ये चैप्टर बहुत आसान माना जाता है, लेकिन इसकी वेटेज बहुत बढ़िया रहती है। मैट्रिक्स एंड Determinant की मिला दे तो 10 नंबर की वेटेज रहती है, तो इसीलिए हम इसके अंदर मैट्रिक्स एंड Determinant दोनों चैप्टर्स को कवर करने वाले हैं। मैट्रिक्स और Determinant का एक ही One Shot मैंने आप लोगों के लिए बना दिया है, ताकि आपके जो 8-10 नंबर बनते हैं इसको करने के बाद आप आराम से सिक्योर कर सकते हैं। सर और क्वेश्चंस करने हैं, अगर आपको और प्रैक्टिस करने हो तो आपको ऑलरेडी चैनल पे One Shot मिल जाएगा, चैप्टर वाइज आप उसको भी देख सकते हैं, उसमें भी और क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी दोनों चैप्टर्स करने वाले हैं। वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी, रिकॉर्डेड फॉर्म में इसलिए हम दे रहे हैं ये One Shot, पहले वाले लाइव थे, ताकि आप कम टाइम में थोड़ा फास्ट करके भी अपना टाइम को बचा पाए, क्योंकि आपका एक एक मिनट बहुत ज़्यादा कीमती रहने वाला है। अब हम करने वाले हैं भाई matrices, matrices एंड Determinant जो दोनों चैप्टर है वो अप्रोक्सीमेट बैठते हैं 10 मार्क्स के। और मैट्रिक्स और Determinant में अगर आप कभी भी एग्जाम में पेपर उठा के देखेंगे तो कम से कम 3 एमसीक्यूज आपको इन दोनों चैप्टर में से मिलते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और सबसे मजेदार बात है कि बहुत इजी चैप्टर है। मैट्रिक्स क्या होती है? Matrix in order rectangular array of a number और फंक्शन, द नंबर रियल और कॉम्प्लेक्स। नंबर क्या है? रियल भी है, हो सकते हैं, कॉम्प्लेक्स भी हो सकते हैं और फंक्शन भी हो सकते हैं। मतलब 2 3 4 भी हो सकता है भाई, फ्रैक्शन में भी हो सकता है। रियल नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर कौन से होते हैं? जो आयोटा में होते हैं, 2 आयोटा, 7 आयोटा में भी लिख सकते हैं, इसके अंदर जो डाटा फिल करते हैं। और फंक्शन भी, फंक्शन मतलब साइन एक्स फंक्शन कर सकते हैं, एक्सपोनेंट फंक्शन कर सकते हैं। और कॉल्ड द एलिमेंट्स और द एंट्रीज ऑफ द मैट्रिक्स। जो इस मैट्रिक्स के अंदर होता है, मैट्रिक्स का साइन को जहां तो ऐसे डिनोट करते हैं या ऐसे करते हैं। जितने भी एलिमेंट इसके अंदर लिखे जाते हैं उनको क्या बोलते हैं भाई? जहां तो उन्हें एलिमेंट्स बोला जाता है या एंट्रीज बोला जाता है ऑफ द मैट्रिक्स। ठीक है, तो रेक्टेंगुलर एरे एक अरेंजमेंट, एरे मतलब रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट किसकी? नंबर्स की हो सकती है, कॉम्प्लेक्स नंबर की हो सकती है और फंक्शंस की भी हो सकती है। इसी को हम बोलते हैं भाई मैट्रिक्स बोला जाता है। आगे देखते हैं, इतना टाइप्स ऑफ कई तरह की मैट्रिक्स होती है। ठीक है, अभी इस मैट्रिक्स के टॉपिक पे आते हैं कि टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है। पहले हम एक बार बेसिक देख लेते हैं। ये एक ए मैट्रिक्स है। सबसे पहले डिपेंड करता है इसका ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या है। ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो किसी भी मैट्रिक्स का ऑर्डर जो है यहां पे लिखा जाता है m इंटू एन की फॉर्म में।
एम क्या होता है? एम डिनोट फॉर रो होता है और एन डिनोट फॉर कॉलम होता है। इसका मतलब क्या हुआ? देखिए ये एक रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है, इसकी रो, रो कैसे होती है? हॉरिजॉन्टल। कितनी रो है? R one R two. Column होते हैं वर्टिकल, कितने कॉलम है? C one C two C three. दो रो है, तीन कॉलम है, तो इसका ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स कितना हो गया मेरे पास? M into N, M for row, row पहले आता है तो दो रो है और तीन कॉलम है, तो टू इंटू थ्री, तो बी आंसर करेक्ट है। अब दूसरी बात आती है, इसके अंदर कितने एलिमेंट है सर? एक दो तीन चार पांच छह, सिक्स एलिमेंट है। इन एलिमेंट्स को भी एक अपना अपना यूनिक नंबर दिया गया है। वो किससे यूनिक नंबर कैसे होता है भाई? वो ऐसा होता है, स्मॉल ए आई जे से, I denote for row and J for column. जैसे कि यहां वन वन लिखा, इसका मतलब क्या है? फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का सर कौन सा एलिमेंट है? पहली रो और पहले कॉलम में कितना है? वन है। फर्स्ट रो सेकंड कॉलम में क्या है? पहली रो सेकंड कॉलम में टू है। फर्स्ट रो थर्ड कॉलम में कितना है? थ्री है। सेकंड रो थर्ड कॉलम में क्या है? सेकंड रो, सेकंड रो ये रही, थर्ड कॉलम ये रहा, तो कितना है? माइनस वन है। तो ये मेरे पास एलिमेंट्स के बारे में मुझे पता लग गया। आगे देखते हैं, कहता है एक मैट्रिक्स है, अगर मैं ऑर्डर पूछूं तो कितना, अभी कितनी रो है? वन टू थ्री, थ्री रोस उसने दे रखी है, लेकिन हम देख रहे हैं एक दो तीन चार, तो थ्री इंटू फोर ऑर्डर की मैट्रिक्स थी। टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने बनेंगे? ट्वेल्व, बारह बनेंगे। कहता है then two three plus two four के ऊपर का सम चाहिए। सेकंड रो थर्ड कॉलम का जो एलिमेंट है, सेकंड रो कहाँ है भाई? सेकंड रो ये रही और सेकंड रो थर्ड कॉलम ये रहा, मतलब नाइन होता। Second row fourth column, second row ये रही, फोर्थ कॉलम ये रहा, मतलब सिक्स होता, मतलब मेरे पास ये जो आता ये आता फिफ्टीन। अब उसने फिफ्टीन नहीं पूछा, इसमें भी क्वेश्चन घुमा दिया उसने। क्या कह रहा है? कह रहा है एलिमेंट बताओ इसमें से कौन सा है नंबर का। फिफ्टीन कहाँ है भाई इस पूरी मैट्रिक्स के अंदर? ये रहा, कौन सा है? Third row second column, third row second column, answer हो गया।
आगे देखे भाई, तो ऐसे वो कई तरीके से क्वेश्चन अपने को घुमा के दे सकता है, सीधा नहीं पूछेगा। वन मार्क्स में इजी क्वेश्चन है तो थोड़ा सा वो लोग घुमा लेते हैं, तो तुम्हें घूमना नहीं है, पेपर के बाद घूमने चले जाना, एग्जाम में मत घूमना। जब दो मैट्रिक्स इक्वल दे रखी होती है, दो matrices इक्वल दे रखी होती है, तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल होते हैं। कॉरस्पॉन्डिंग में मतलब इसका फर्स्ट रो का फर्स्ट एलिमेंट है, ये ए मैट्रिक्स है, वो बी है, इसका कौन सा, इसका ये वाला है, तो ये आपस में क्या रहेंगे, इक्वल रहेंगे। मतलब टू एक्स प्लस वाई किसके इक्वल है, सेवन के, और फोर एक्स किसके इक्वल रहा होगा, इसका मतलब फोर एक्स इक्वल रहा होगा सेवन वाई माइनस थर्टीन के। अब मेरे को आंसर सीधा दिख रहा था, लेकिन मैं जान के सॉल्व करा रहा हूं। फाइव एक्स माइनस सेवन किसके इक्वल होगा, वाई के, और लास्ट में फोर एक्स किसके इक्वल होगा, एक्स प्लस सिक्स के होगा, जो मुझे यहां से दिख रहा था। तो थ्री एक्स किसके इक्वल हो गया, सिक्स के, तो एक्स टू हो गया। सर इनसे कर सकते थे, करते तो एलिमिनेशन लगाना पड़ता, जब सब्स्टिट्यूट करना पड़ता, यहां से जल्दी हो गया। एक चीज ध्यान रखना, अगर आपको लगे कि x की दो वैल्यूज आ रही है अलग अलग और ऑप्शन में कोई दे रखा हो कि इट्स नॉट डिफाइंड, तो x की वैल्यू निकाल के चेक कर लेना, एक से ज्यादा तो नहीं है। कहीं यहां से x की वैल्यू कुछ अलग आ रही हो, यहां से कुछ अलग आ रही हो। जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ पे मेरे पास लिखा होता two x plus four equal to, यहाँ पे मेरे पास होता नाइन, तो टू एक्स इक्वल टू फाइव हो जाता, एक्स कितना आ जाता टू डेसिमल फाइव। दो अलग वैल्यू तो पॉसिबल नहीं थी ना, मान के चल रहे हैं, तो ध्यान रखना ऐसा ना हो केस में। एक्स टू आ गया, एक्स टू पुट कर लो, एक्स टू पुट कर लेते भाई इसमें, तो फोर वाई कितना आ गया, वाई थ्री आ गया, वाई थ्री आ गया, तो बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन मिल गया अपने को। आगे देखें, अब जब दो matrices को ऐड किया जाता है, सबसे पहली कंडीशन ये होती है कि उन दोनों का ऑर्डर बिल्कुल सेम होना चाहिए। अगर एक मैट्रिक्स टू इंटू टू की है तो दूसरी भी टू इंटू टू की हो, तभी ऐड हो पाएगा, अदरवाइज ऐड नहीं हो सकती। और ऐड जब हम दो मैट्रिक्स को करते हैं, अगर हम किसी भी दो मैट्रिक्स को ऐड करते हैं तो उसका कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ही ऐड होते हैं। टू का वन में करता तो थ्री आता, वन की वन में करता तो जीरो आता, फोर की जीरो में करता फोर आता और ये ट्वेल्व आता।
कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऐड होते हैं और दोनों का ऑर्डर बिल्कुल सेम होना चाहिए, अदरवाइज वो ऐड ना सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं। तो क्वेश्चन आसान था, लेकिन उसने एमसीक्यू में हमें फंसाने की कोशिश करी, लैंग्वेज थोड़ी सी घुमाई। कहता है कि इसमें से कौन सा डिफाइंड है, डिफाइंड का मतलब कौन सा पॉसिबल है। ए प्लस बी, क्या ए और बी मैट्रिक्स ऐड हो सकती है? नहीं। इसका ऑर्डर कुछ हो रहा है, इसका ऑर्डर कुछ हो रहा है, नहीं हो सकता। क्या बी और सी ऐड हो सकती है? नहीं। इसका ऑर्डर कुछ हो रहा है, उसका कुछ ऑर्डर ऑर्डर है, ऑर्डर ऑर्डर। सी और डी ऐड हो सकती है? नहीं हो सकती है। क्या बी और डी ऐड हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। Two row three column, two row three column, दोनों का ऑर्डर सेम है, इसलिए ऐड हो सकता है, इसलिए D is a correct option है मेरे पास। आगे चलते हैं। Total number of possible matrix order three into three which each entry two और 0। ईच एंट्री, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। दो एंट्रीज है, देखो जितनी भी एंट्रीज बोल ना, सिंपल बता रहा हूं, वैसे परमुटेशन लगता है, मैं आपको सिंपल कॉन्सेप्ट। जितनी भी एंट्रीज काउंट में एक दो तीन, दो है, ऑर्डर कितना थ्री, तो two raise to the power three into three, two raise to the power nine, पांच सौ बारह आंसर आ जाए। अगर सर इसमें होता टू इंटू टू ऑर्डर होता और एंट्री होती जीरो वन टू, तो आंसर होता three raise to the power two into two. Clear है? तो जितनी भी नंबर ऑफ एंट्रीज हो उसकी पावर ऑर्डर कर देना, आंसर आ जाएगा आपके पास। नेक्स्ट में ये भी एमसीक्यू की बेस में या सब्जेक्टिव में इस टाइप का क्वेश्चन आता है सीबीएसई के अंदर, बहुत बारी आ रखा है। क्या कहता है, सपोज टू इंटू टू की मैट्रिक्स है हमारे पास, टू इंटू टू मतलब अगर मैं यहाँ पे मैट्रिक्स एक रफली बना लूं, first row first column, first row second column, second row first column, second row second column, यही बनेगी भाई एक ए मैट्रिक्स। कहता है जिसके अंदर एलिमेंट की एक वैल्यू दे रखी है, इक्वेशन टाइप दे रखी है, कितनी है, आई बाय जे दे रखी है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं पहला एलिमेंट निकालूं फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो आई कितना है, वन है, जे कितना है, वन है, तो यहां पे आई भी वन डालूंगा और जे भी वन डालता तो वन बाय वन वन आ जाता फर्स्ट एलिमेंट की वैल्यू। फिर फर्स्ट रो सेकंड कॉलम होता है, आई है वन जे है टू, तो वन बाय टू हो जाता। फिर है second row first column, I है टू जे है वन, तो टू हो जाता। सेकंड रो सेकंड कॉलम तो टू बाय टू हो जाता, तो वन हो जाता। तो ए मैट्रिक्स कौन सी बनती, one, one by two, two one one, One by two two one, तो कौन सा बन गई, one, one by two, two one, तो ए मैट्रिक्स बन गई। तो ये हमारा आंसर आ गया। यही कभी-कभी थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स भी बोल सकता है अपने को, कोई भी ऑर्डर की बोल सकता है। तो एक आप रफली मैट्रिक्स बना लेना ताकि <coughs> आपके एलिमेंट ना छूटे कोई भी। चले आगे, अब हमने क्या सीख लिया भाई, ऑर्डर क्या होता है, कब मैट्रिक्स ऐड होती है, एलिमेंट कैसे निकालते हैं, कब सब्ट्रैक्ट हो सकती है, कब इक्वेट हो सकती है। अब आता है प्रोडक्ट, दो matrices मल्टीप्लाई कैसे होती है, अब उसको सीखते हैं। कहता है एक ए मैट्रिक्स है, एक बी मैट्रिक्स है। बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर कि ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स कितना आएगा ए बी मैट्रिक्स का। जब दो मैट्रिक्स मल्टीप्लाई कब होती है, एक क्वेश्चन इस पे बनता है, और एक क्या ऑर्डर निकल के आता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए मैट्रिक्स है, बी मैट्रिक्स है, ए इंटू बी जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो किस तरीके से किया जाता है। अभी तक तो हम ब्रैकेट्स की जो मल्टीप्लाई करते थे भैया वन की पहले सब में, माइनस टू की सब में कर लेते थे, मतलब नॉर्मल मल्टीप्लाई जो हम करते थे। लेकिन अब ब्रैकेट्स नहीं है, मैट्रिक्स है, तो कैसे होती है, स्पेशल केस होता है इसका। ये क्या हुआ, फर्स्ट मैट्रिक्स की रो की सेकंड मैट्रिक्स के कॉलम में मल्टीप्लाई करी जाती है, वो भी स्पेशल केस में। देखिए इधर से और इधर से नीचे को, जैसे कि पहला एलिमेंट कितना है वन, वन की मल्टीप्लाई इस वन में होगी, पहले कॉलम में कर रहा हूं। अब ऐसे नहीं कि वन की सब में होगी, नहीं, वन की होगी ना, आगे चलो रो में कितना है माइनस टू है, पहले प्लस का साइन लगता है फिर माइनस टू, और इधर से नीचे आ जाओ, इधर से नीचे आए तो कितना हो गया टू हो गया। फर्स्ट रो की फर्स्ट कॉलम में मल्टीप्लाई कर दी, अब फर्स्ट रो की सेकंड कॉलम में करेंगे। फर्स्ट रो में वन था, वन की किसमें करता टू में, फिर प्लस लगता, फिर माइनस टू की किसमें करते थ्री में। फर्स्ट रो की सेकंड कॉलम में भी हो गई, अब फर्स्ट रो की थर्ड कॉलम में करेंगे तो वन की थ्री में करेंगे, प्लस माइनस टू की वन में करेंगे। फर्स्ट रो की थर्ड कॉलम में भी होगी तो फर्स्ट रो का काम हो गया खत्म। सर अगर फोर्थ रो होती तो फोर्थ में कर लेते, फिफ्थ होती फिफ्थ में भी करते। अब सेकंड रो की बारी आ गई, अब सेकंड रो की फर्स्ट कॉलम में करेंगे। सेकंड रो कहाँ है, ये रही, टू की वन में, थ्री की टू में, फर्स्ट की फर्स्ट में हो गई, अब सेकंड कॉलम में टू की टू में मल्टीप्लाई करेंगे और थ्री की थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे। अब सेकंड की थर्ड में टू की थ्री में करेंगे और थ्री की वन में करी जाएगी मल्टीप्लाई। मैट्रिक्स का साइन लगाएंगे, मैट्रिक्स का साइन लगाएंगे, कितना हो गया, minus four plus one minus three हो गया, माइनस सिक्स प्लस टू कितना हो गया, माइनस फोर हो गया, थ्री में से टू गया तो वन हो गया, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस टू एट हो गया, नाइन प्लस फोर थर्टीन हो गया और सिक्स प्लस थ्री नाइन हो गया। ये एक ए बी मैट्रिक्स बन गई, ए बी मैट्रिक्स। जबकि ए का ऑर्डर टू इंटू टू था, लेकिन इसका ऑर्डर कितना आया, इसका ऑर्डर आया दो रो और तीन कॉलम का। अब कंडीशन पे बात करते हैं कि अगर दो मैट्रिक्स मल्टीप्लाई हो रही है तो क्या कंडीशन रहती है कि वो मल्टीप्लाई पॉसिबल है, डिफाइंड है कि नहीं है, इस पे क्वेश्चन आता है। ए मैट्रिक्स का ऑर्डर था m into N, B matrix का ऑर्डर है p इंटू क्यू। कह रहा है एक ए बी मैट्रिक्स का ऑर्डर बताओ क्या होगा। ए बी मैट्रिक्स का जो ऑर्डर होता है वो होता है हमेशा m इंटू क्यू के। इसका रो का उठाएंगे और इसका कॉलम बनना चाहिए, चेक करोगे। इसका ऑर्डर था टू इंटू टू और इसका था टू इंटू थ्री, इसका एम टू है, इसका क्यू थ्री है, तो टू इंटू थ्री ऑर्डर की मैट्रिक्स बनी थी, बनी थी सर। क्या मल्टीप्लाई पॉसिबल है या नहीं है ये कैसे पता लगाएंगे? इसके लिए मेरे पास कंडीशन होती है n इक्वल टू पी के होना कंपलसरी होता है। अगर n p के इक्वल नहीं है तो मल्टीप्लाई पॉसिबल नहीं हो सकती कभी भी। देखो इसका n कितना था, टू था, और इसका p कितना था, टू था, दोनों इक्वल थे तो मल्टीप्लाई पॉसिबल है, अदरवाइज मल्टीप्लाई पॉसिबल नहीं होगा। जैसे कि एग्जांपल के लिए अगर मैं एक ए मैट्रिक्स ले लेता हूं, ए मैट्रिक्स है मेरे पास three into two, B matrix है मेरे पास टू इंटू थ्री, तो इसका मतलब क्या मल्टीप्लाई पॉसिबल है? देखो इसका एन पी के इक्वल है और ए बी का ऑर्डर जो आता, ए बी का ऑर्डर जो आता m इंटू क्यू के आता, थ्री इंटू थ्री ऑर्डर की मैट्रिक्स बनती है। तो पहला क्वेश्चन बनता कि बताओ कि ये डिफाइंड है कि नहीं है ए बी। दूसरा क्या बनता कि ए बी का क्या ऑर्डर बनेगा। तो दोनों हमने यहाँ पे बातें सीख ली है। चले आगे, कहता है x प्लस वाई मैट्रिक्स दे रखी है, x माइनस वाई दे रखी है, x एंड y बताओ, दो मैट्रिक्स दे रखी है। तो क्या करें, बहुत सिंपल है, आप क्या करो दोनों को ऐड कर लो। जैसे आप एलिमिनेशन मेथड करते थे ना, जहां तो ऐड करते थे जहां सब्ट्रैक्ट करते थे, तो दो इक्वेशंस को, लीनियर इक्वेशंस को वैसे ही ट्रीट करो। अगर मैं दोनों को ऐड करता तो x plus y plus x minus y किसके इक्वल हो जाता, seven two zero five plus three zero zero three के होता। Y से y चला गया, x प्लस x टू एक्स हो गया, ये कितना हो गया, टेन हो गया, जीरो हो गया, टू हो गया, एट हो गया। X मैट्रिक्स निकालनी है तो टू नीचे ले जाऊं तो x मैट्रिक्स कितनी बन गई, फाइव जीरो वन फोर बन गई। हमें y भी चाहिए थी, पुट इन फर्स्ट कर लो चाहे सेकंड कर लो, अगर y निकालनी है तो y equal to seven two zero five minus x matrix बनती, और x कितना है फाइव वन जीरो फोर, तो कितना आ गया टू जीरो वन और वन, यही आ रहा है ना, सात में पांच गया दो हो गया, जीरो दो में से एक गया, पांच में चार गया, तो y मैट्रिक्स मेरे पास बन गई है। चले आगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये भी बोर्ड में बहुत भारी आया हुआ है। क्या कहता है, ए मैट्रिक्स दी है, आई मैट्रिक्स। अब आई मैट्रिक्स के बारे में यहाँ बात कर लेते हैं कुछ टाइप ऑफ matrices के बारे में, तो सर आपने बात ही नहीं करी, चलो कर लेते हैं अभी। एक होती है कॉलम मैट्रिक्स। कॉलम मैट्रिक्स में अगर आप देखो तो कितनी रो है यहाँ पे आपके पास, एक दो तीन, कॉलम कितने हैं एक, रो तीन है कॉलम एक है, इसे ही बोला जाता है कॉलम मैट्रिक्स। रो जितनी मर्जी हो कॉलम एक ही रहेगा। फिर आती है हमारे पास रो मैट्रिक्स, कितनी रो है, एक रो है, कॉलम कितने हैं, एक दो तीन, एक रो है कॉलम जितने मर्जी हो, इसे बोलते हैं रो मैट्रिक्स। इस पे एमसीक्यू आ सकता है, आया नहीं है कभी आ सकता है। नल मैट्रिक्स कौन सी होती है, नल मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होती है जिसके सारे एलिमेंट जीरो होते हैं। स्क्वायर मैट्रिक्स, स्क्वायर से ही मालूम चल रहा है, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स पढ़ा था हमने जिसमें रो और कॉलम अलग अलग थे। स्क्वायर का मतलब जहां पे two into two, three into three, मतलब m इक्वल टू एन के जहां पे होता है, इसे बोलते हैं हम स्क्वायर मैट्रिक्स। आगे चले, डायगोनल मैट्रिक्स, इन पे वन मार्क्स में एमसीक्यू बन सकता है। A square matrix, diagonal matrix कौन सी होती है? स्क्वायर होती है, ध्यान रखना इस बात का। Whose all the element except the diagonal elements are zero. देखो कह रहा है डायगोनल को छोड़ दो, बाकी सारे एलिमेंट जीरो है। सर डायगोनल तो ये भी हो सकता था, आपने इसको ही क्यों बोला? उसका रीजन है, इसका नंबर जो होगा वो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम है, इसका सेकंड रो सेकंड कॉलम है और इसका थर्ड रो थर्ड कॉलम है। जहां पे i इक्वल टू जे के होता है वही एलिमेंट को मिला के जो बनता है उसे ही डायगोनल मैट्रिक्स कहा जाता है, द डायगोनल बोला जाता है। तो डायगोनल मैट्रिक्स के अंदर सारे एलिमेंट्स जो है अलग अलग है उसे डायगोनल बोलते हैं और बाकी सारे एलिमेंट जीरो है, उसके लिए ये स्क्वायर मैट्रिक्स होना कंपलसरी होता है। Scalar matrix is a diagonal matrix, लेकिन यहां पे सारे एलिमेंट सेम है, two two two, three three three, five five five, minus one minus one minus one, minus two minus two minus two, कुछ भी हो सकता है। इसी के बाद सबसे इंपॉर्टेंट आती है यूनिट मैट्रिक्स, जिसको हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स बोलते हैं, आई से डिनोट करते हैं। इसके डायगोनल में वन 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 होता है। सर ये तो स्केलर है, हाँ है। अब इस पे भी एक क्वेश्चन दिया हुआ है सीबीएसई ने एडिशनल सैंपल पेपर के अंदर, पूछता है क्या identity scalar matrix identity matrix होती है? नहीं होती। स्केलर में तो two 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 three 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 कुछ भी हो सकता है, लेकिन यूनिट मैट्रिक्स में तो वन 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 ही होना चाहिए, ये हमेशा ध्यान रखना। तो स्केलर मैट्रिक्स में कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे वन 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 ही रहेगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। अभी कहता है A square equal to K A minus two I, A square चाहिए तो पहले क्या करें, ए स्क्वायर निकाल ले, निकालो। ए स्क्वायर का मतलब ऐसे मत कर देना कि भैया इसका स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दो ना। ए स्क्वायर का मतलब होता है मैट्रिक्स के अंदर दोनों का मल्टीप्लाई कर दो भाई, ए इंटू ए कर दो। ठीक है, रो की कॉलम में करते थ्री थ्री जा nine, minus four plus two minus eight, फर्स्ट रो की फर्स्ट कॉलम में हो गई, अब फर्स्ट रो की सेकंड कॉलम में three into minus two minus six और ये प्लस फोर हो गया। फर्स्ट रो की कंप्लीट हो गई, अभी सेकंड रो की बारी आ रही है, तो फोर की थ्री में ट्वेल्व हो गया, टू की फोर में माइनस एट हो गया, फोर की माइनस टू में माइनस एट हो गया तो प्लस फोर हो गया, तो ये कितना आ गया, ये ए स्क्वायर आ गया। One minus two four minus four, ये ए स्क्वायर आ गया। ए स्क्वायर किसके इक्वल था, के इंटू ए, ए मैट्रिक्स में के की मल्टीप्लाई करो, ए कहां है, ये रही, इसमें जरा के की मल्टीप्लाई करते तो three K minus two K four K minus two K. फिर क्या है, टू आई, आई मैट्रिक्स में टू की मल्टीप्लाई अगर करता तो टू जीरो जीरो टू हो जाता। आप जरा ध्यान से देखो, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगर मैं थोड़ा सा इसको प्लस माइनस कर दूं तो ये कुछ ऐसे हो जाता, ये तो होता, और ये one minus two four minus four के दो matrices इक्वल आ गई, मतलब कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वेट कर सकते हो। इसका सबसे आसान कौन सा पड़ रहा है, देखो ये वाला पड़ रहा है, फोर इक्वल टू किसके है, फोर के के है, तो के इक्वल टू वन आ गया। यहां से देख लो minus two minus two K के, तो के वन आता, तो के की वैल्यू वन मिल गई जो मुझे फाइंड करनी थी। अब बात आ रही है बहुत important topic symmetric and skew symmetric matrix. Symmetric matrix के बारे में अगर सिंपल भाषा में बात करी जाए तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स कौन सी होती है, जहां पे A equal to A transpose के होता है। अब सर ये ट्रांसपोज क्या होता है? ट्रांसपोज का मतलब होता है कि अगर कोई मैट्रिक्स मुझे दे रखी है two three one four two nine, मान के चला एक मैट्रिक्स दे रखी है, ए मैट्रिक्स थी, मैंने इसका ट्रांसपोज कर दिया। ट्रांसपोज का मतलब ये ए की पावर टी भी लगा देते हैं, ऐसा भी साइन ट्रांसपोज का होता है। ये जो रो है इसको कॉलम में चेंज कर दो, ये ए ट्रांसपोज बन गया। कहता है अगर ए का ट्रांसपोज करके दोनों इक्वल आते हैं तो वो सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता है। पहले पार्ट में अगर हम देखें, अगर मैं इसका ट्रांसपोज करता तो कितना आता भाई, वन माइनस वन फाइव, ये रो को कॉलम में लिख दिया, minus one two one five one three. देखो क्या ए ट्रांसपोज ए के इक्वल है, है तो ये ट्रांसपोज सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। स्क्यू सिमेट्रिक कौन सी होती है? स्क्यू सिमेट्रिक का मतलब होता है कि अगर मैंने ट्रांसपोज किया तो वो माइनस ए मैट्रिक्स के इक्वल आ जाए तो वो स्क्यू होती है। जरा ध्यान से देखिए, अब ये ए है, मैंने इसका ट्रांसपोज किया तो कितना हो गया, zero one minus one minus one zero one one minus one zero. ये अगर इसमें से माइनस, क्या ये ए के इक्वल है? नहीं है। अगर मैं इसमें से माइनस ए कॉमन ले लूं, माइनस वन, तो zero one minus one minus one zero one one minus one zero, तो क्या अब मैं इसको माइनस ए लिख सकता हूं? तो इसका मतलब ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स हो गई जब है, ठीक है। तो मालूम चल गया आपको सिमेट्रिक कौन सी होती है, स्क्यू कौन सी होती है। इस पे क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, sum of symmetric and skew symmetric matrix. अब एक चीज और समझा रहा हूं, बड़े ध्यान से समझना। मेरे पास एक ए मैट्रिक्स दे रखी है, एनी स्क्वायर मैट्रिक्स। स्क्यू और सिमेट्रिक जो होती है ऑलवेज स्क्वायर मैट्रिक्स होती है, ध्यान रखना इस बात का, नोट करते रहना इन बातों को। एक छोटा सा क्वेश्चन ले रहा हूं, वन है, टू थ्री फोर, मैंने इसका ट्रांसपोज किया वन टू थ्री फोर, यही आ गया। मैंने इन दोनों को ऐड कर दिया तो कौन सी मैट्रिक्स बनी, टू फाइव फाइव एट, जिसको मैंने बी का नाम दे दिया। मैंने बी का ट्रांसपोज निकाला तो देखो जरा क्या बना, टू फाइव फाइव एट। क्या ये बी के इक्वल आ रहा है? आ रहा है। तो इसका क्या मतलब बना? इसका मतलब ये बना कि अगर किसी भी स्क्वायर मैट्रिक्स में उसका ट्रांसपोज ऐड कर दूं तो जो मैट्रिक्स बनती है वो ऑलवेज सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है। इस पे क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए बोला कि एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी इस पूरी वीडियो के अंदर। आगे क्या कहता है? कहता है भाई अगर मैं ए में से ए ट्रांसपोज हटा देता, वन में से वन गया, जीरो आ गया, टू में से थ्री गया, माइनस वन आ गया, थ्री में से टू गया, वन आ गया, फोर में से फोर गया, जीरो आ गया। इसको मैंने सी मैट्रिक्स बोल दिया। और सी का अगर मैं ट्रांसपोज करता तो कितना आता, ये आता zero minus one one zero, जिसको मैं माइनस सी बोल सकता हूं। तो इसका क्या मिला, इसका मतलब जो सी मैट्रिक्स बनी है वो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। अगर ए मैट्रिक्स दे रखी हो, क्वेश्चन कैसा आएगा, ए मैट्रिक्स है, एक एनी स्क्वायर मैट्रिक्स है, उसमें क्या ऐड करूं या सब्ट्रैक्ट करूं कि स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स बन जाए, तो क्या करना पड़ेगा, उसका ट्रांसपोज को माइनस करना पड़ेगा। तो जो मैट्रिक्स बनेगी वो ऑलवेज क्या कहलाएगी, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगी। अगर ऐड कर दूं तो सिमेट्रिक, अगर सब्ट्रैक्ट कर दूं ट्रांसपोज को तो स्क्यू मैट्रिक्स बनके मेरे पास हमेशा आती है। तो इस पे अब एक तो ये क्वेश्चन हो गया। अब ये सम वाला जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, बहुत बारी एग्जाम में पूछा गया है हमसे। जब भी सम का क्वेश्चन आए, सम क्या, सिमेट्रिक और स्क्यू के सम को एक्सप्रेस करो एक मैट्रिक्स को, तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है A equal to half A plus A transpose plus half A minus A transpose. मैंने ऑलरेडी ये ड्राइव करा रखा है, मैं यहां डिस्कस नहीं कर रहा, वन शॉट में कराया हुआ है मैंने, ठीक है। तो जब भी ये क्या है सिमेट्रिक, ये क्या है स्क्यू, इनका सम कितना आना चाहिए, इनका ए आना चाहिए। सर ये टू कैसे आया, ये पूरा करा रखा है, ठीक है, अभी देखते हैं, नहीं तो लास्ट में करा देता हूं। ए मैट्रिक्स मुझे दे रखी है, इसका ट्रांसपोज निकालो पहले, कितना आता, three five one minus one. A में ट्रांसपोज को ऐड करेंगे पहले, ऐड किया तो कितना हो गया, ये हो गया सिक्स हो गया, सिक्स हो गया, सिक्स हो गया, माइनस टू हो गया। कह रहा है हाफ करो, हाफ करो, three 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 minus one. आगे क्या चाहिए, फिर कह रहा है काम करो, ए माइनस ए ट्रांसपोज निकालो। ए कहाँ है, ये रही, ए ट्रांसपोज कहाँ है, वो रही, दोनों को क्या करोगे, माइनस करते तो जीरो आ गया, फोर आ गया, माइनस फोर आ गया और जीरो आ गया। कहता है हाफ करो, करो, Zero two minus two zero. ये जो आया और ये जो आया, कह रहा है अगर इन दोनों को ऐड कर दूं तो वो ए मैट्रिक्स बननी चाहिए, होनी चाहिए। क्या बन रही है जरा चेक करोगे? ये कितना था? ये था three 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 minus one plus ये कितना है जीरो टू माइनस टू जीरो के। ये एक्सप्रेस कर दिया सम की फॉर्म में, ये एक्सप्रेस है, यही है, इतना ही आंसर रखना है। लेकिन चेक करो क्या ये ए मैट्रिक्स बन रही है। थ्री में से जीरो ऐड किया तो थ्री आ रहा है, आ रहा है। थ्री प्लस टू फाइव आता, आता, ए के बराबर चाहिए ना। थ्री में से माइनस टू किया वन आता, माइनस वन में से प्लस जीरो किया माइनस वन आ रहा है। दिस इज सम, एक्सप्रेस करना है। सिमेट्रिक और स्क्यू का सम मिला के ए आता है, आ रहा है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, इसमें कंफ्यूजन होती है। क्या सर आपने सिमेट्रिक बोला था कि किसी भी स्क्वायर मैट्रिक में हम उसका ट्रांसपोज ऐड कर रहे थे तो वो सिमेट्रिक थी, यहां पे आपने हाफ लेके किया, ठीक है। अब अगर क्वेश्चन में आए कि sum of symmetric and sum की बात कर रहा हो दोनों के, और बोले कि सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होगी, तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स ये मत करना कि ए में ए ट्रांसपोज ऐड करके लिख दो ना। सम की बात कर रहा है तो हमेशा हाफ करके जो आंसर आएगा वही आपका आंसर होगा, अगर सम की बात कर रहा है। अगर सम की बात नहीं कर रहा है तो आपका आंसर फिर ये वाला होता, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। सर ये टू आया कहां से, ये तो बात समझ में नहीं आई, ये टू आया कहां से? क्वेश्चन तो समझ में आ गया कि ये फॉर्मूला है, मुझे ये ये निकालना है और दोनों का सम ए के इक्वल आना चाहिए। करा देता हूं, देखिए ए मैट्रिक्स थी, अगर यहां देखूं तो ए ट्रांसपोज प्लस का, ए ट्रांसपोज नेगेटिव का है। अगर मैं इसमें ए ट्रांसपोज ऐड करता और सब्ट्रैक्ट भी करता तो ए की तो ए आता ना, जबकि यहां भी दो ए चाहिए। तो मैंने क्या किया, मैंने टू से डिवाइड किया है, टू से मल्टीप्लाई किया। क्या फायदा हुआ, मैंने इसको ए प्लस ए लिख दिया। चलो अब मैंने एक बारी इसमें ए ट्रांसपोज प्लस कर दिया और एक बारी ए ट्रांसपोज माइनस कर दिया, तो देखो ये अभी भी ए के इक्वल चल रहा है और फॉर्मूला ड्राइव हो गया क्या?
लो जी, ये है मेरे पास। अभी भी इसको सॉल्व करके देख लो, ए ही आएगा। तो सम में अगर सिमेट्रिक बोलेगा तो ये आंसर होगा, स्क्यू बोलेगा तो ये आंसर होगा मैट्रिक्स का। आगे चले, कहता है if this into this into this equal to zero find the value of x. अब तीन मैट्रिक्स मल्टीप्लाई हो रही है, पहले इसकी इसमें करेंगे, रो की किसमें करी जाती है भाई, कॉलम्स में करी जाएगी। एक्स की वन में करूंगा तो वन एक्स आ जाएगा, फाइव की जीरो में करूंगा तो जीरो आ जाएगा, माइनस वन की टू में करूंगा तो माइनस टू आ जाएगा। फर्स्ट रो की फर्स्ट कॉलम में हो गई, फर्स्ट रो की सेकंड कॉलम में करेंगे तो जीरो आ गया, माइनस टेन आ गया, जीरो आ गया। फर्स्ट रो की थर्ड कॉलम में करता तो टू एक्स आ जाता, माइनस फाइव आता, माइनस थ्री। ठीक है, एक्स माइनस टू की एक्स में करेंगे तो कितना आ गया, x square minus two x. Minus ten की फोर में करते तो माइनस फोर्टी आ जाता, टू एक्स माइनस एट की वन में करते तो टू एक्स माइनस एट आ जाता। तो किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है। टू एक्स से टू एक्स चला गया, x square equal to forty eight हो गया, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया, plus minus four root three हो गया क्या, बी ऑप्शन आ गया। नेक्स्ट देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। कुछ प्रॉपर्टी एक बारी देखते हैं। एक प्रॉपर्टी है मेरे पास जैसे कि a प्लस बी का whole square, A and B are matrices है, कभी भी A B not equal to होता है बी ए के, ठीक है, इसलिए यहां पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला नहीं लगाते हैं। तो क्या करते हैं सर, हम क्या करते हैं, इसको दो बारी लिखते हैं, मल्टीप्लाई करो, ए की ए में करते हैं तो ए स्क्वायर, ए की बी में करते तो ए बी प्लस, अब बी की मल्टीप्लाई कर रहा हूं, बी पहले है तो पहले आएगा, तो B A plus B square, ये इसका आंसर होगा। ये टू ए बी नहीं लिखोगे क्योंकि नॉट इक्वल होते हैं।
इसी में एक फॉर्मूला और पढ़ा है आपने बचपन में कि A minus B A plus B है और दोनों ही मैट्रिक्स है, तो A square minus B square answer नहीं होगा। तो क्या करते हैं, इसको पहले एक एक करके मल्टीप्लाई करेंगे तो A square plus A B minus B A minus B square is a correct answer होगा। अब ये क्यों समझाया उससे पहले इस पे भी एमसीक्यू बनता है। अब लेकिन अगर ए प्लस आई का होल स्क्वायर लिखा हो तो सर दो बारी ब्रैकेट करके कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर एक मैट्रिक्स आई है तो जो आपने बचपन के फॉर्मूले पढ़े हैं ना वो लगा सकते हो। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि अगर मैं a into I equal to I into A के इक्वल होता है और दोनों ही ए होते हैं। आई मैट्रिक्स के अंदर जो भी मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करी जाती है वही मैट्रिक्स, क्योंकि आई जो होता है वन यूनिटी यूनिट मैट्रिक्स बोली थी ना, इसलिए हम लिख सकते हैं उसको। तो बचपन वाला फॉर्मूला आप डायरेक्ट लगा सकते हो। अब वन को कितनी बार भी मल्टीप्लाई करो वन ही आता है, तो इसका मतलब आई की पावर कुछ भी हो आई ही आएगा, तो डायरेक्ट आप आई लिख सकते हो। तो मतलब ए प्लस आई का होल स्क्वायर है तो मैं क्या लिख सकता हूं भाई इसे, A square plus B square, I का square I plus two A B, जिसको मैं टू ए ही बोल दूंगा। लेकिन ये डायरेक्ट ए प्लस बी का होल क्यूब है तो सर तीन बारी करना पड़ता करना पड़ता। लेकिन अगर ए प्लस आई का होल क्यूब है तो A cube plus B cube plus three A square B plus three B square का फॉर्मूला डायरेक्ट लगा के टाइम बचा सकते हो। ये बात हमने अब क्यों डिस्कस करी, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चंस में जो अभी हम करने वाले हैं और इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन मैंने वन शॉट में करा रखे हैं, तो हम इस टाइप के क्वेश्चन को डायरेक्ट सॉल्व करते हैं क्योंकि आई है। ए माइनस बी का होल क्यूब है तो मेरा formula A cube minus B cube, B है आई, आई का क्यूब आई, और फिर minus three A square into I plus three B square into A. A plus B का होल क्यूब है, A cube plus B cube plus three A square B plus three B square A और माइनस सेवन ए पहले से ही था।
क्या क्या कटा भाई इसमें, अगर हम देखें तो मेरे पास जो गया वो क्या क्या चला गया, माइनस आई से आई गया, और ये भी गया, ये कितना बच गया, A cube plus A cube two A cube हो गया, आई इंटू ए आई हो गया, ये भी सिक्स ए हो गया, और माइनस सेवन ए हो गया। यही है सर, आंसर तो है नहीं। अब ऊपर भी तो कुछ दिया था भाई, उसकी भी तो कुछ इज्जत रखोगे कि नहीं रखोगे? A square equal to I दिया है, A square equal to I दिया हुआ है, ए स्क्वायर तो सर है ही नहीं कहीं, ध्यान से देखो, ए क्यूब तो है, क्या मैं ए क्यूब को ए स्क्वायर इंटू ए लिख सकता हूं? ए स्क्वायर आई था तो ए स्क्वायर की जगह आई डाल दूं और I into A, I into A, A के इक्वल होता है क्या? तो ए क्यूब, ए क्यूब ए के इक्वल हो गया क्या? तो ए क्यूब की जगह ए पुट कर दूं तो ये ए आ गया मेरे पास। कौन सा ऑप्शन है? सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है अपने पास। आगे चले, What value of x is a skew symmetric matrix? कह रहा है अगर ये स्क्यू सिमेट्रिक है तो x क्या होगा? बहुत आसान क्वेश्चन है। स्क्यू है तो एक काम करो भाई, a है इसका ट्रांसपोज करो और इसको minus A transpose minus A के इक्वल रख दो, ये रख दो, A transpose equal to minus A के रख दूं, ए का ट्रांसपोज कर दिया इक्वल टू माइनस ए के रख दिया। दो matrices इक्वल है तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल रख लो। कहाँ है एक्स? ये रहा, ये किसके इक्वल है? माइनस माइनस प्लस टू के हो गया, आंसर आ गया। यहां से देख लो, minus x equal to minus two के है तो एक्स टू आ गया। अब स्क्यू में एक चीज रह गई थी उसको भी देख लेते हैं। अगर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में आप देख लो, पीछे वाले भी एग्जांपल देख लेना, इसके डायगोनल एलिमेंट्स ऑलवेज जीरो होते हैं। कितने होते हैं भाई? स्क्यूज मैट्रिक्स के डायगोनल एलिमेंट ऑलवेज जीरो होते हैं। कितने होते हैं? जीरो होते हैं ऑलवेज। और दूसरी एक पहचान और भी होती है, अगर आप यहाँ पे देखो, ये एक ट्रायंगल बन रहा है, ये एक ट्रायंगल बन रहा है, यहाँ पे माइनस टू आया ना, सिर्फ इन ट्रायंगल में देखोगे साइन का फर्क होगा, जो ऊपर नेगेटिव है वो नीचे पॉजिटिव है, जो नीचे पॉजिटिव है ऊपर नेगेटिव है, पीछे भी देख सकते हो। यहाँ बने थे स्क्यू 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 कहाँ ये रही, इसमें तो टू इंटू टू की है, ठीक है, पीछे थी हमारे पास थ्री इंटू थ्री की। स्क्यू कहाँ थी भाई हमारे पास? स्क्यू ये थी, देख लो, डायगोनल जीरो, और जो ट्रायंगल में है वो एलिमेंट में साइन चेंज है, ठीक है। तो यहां से भी पहचान कर सकते हो आप इसके। तो ये हमारा मैट्रिक्स हो गया खत्म यहाँ पे। अब हम कर रहे हैं भाई Determinant, जिसमें से एमसीक्यूज बहुत क्वेश्चन आते हैं और इसके ऊपर केस बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है। क्या केस बेस अलग होगा? और हाँ, ज्यादातर अगर आप सीबीएसई के सैंपल पेपर देखोगे तो पांच नंबर का क्वेश्चन भी इसी में से आ रहा है। केस बेस के हम बिल्कुल अलग से एक क्लास लेंगे जिसमें पूरा केस बेस मैं आपको कराऊंगा। प्रॉपर्टीज ऑफ Determinant, ये जो प्रॉपर्टीज बेटा जी आपके सामने दिख रही है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है। प्रॉपर्टीज बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर प्रॉपर्टी तो अरे वो प्रॉपर्टी अलग है भाई, ये फॉर्मूला बोल लो इसको, ये फॉर्मूलाज बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये वाला फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये है, ये भी है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी, ये भी, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारे फॉर्मूलाज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से नोट कर लेना, चाहे अभी स्क्रीनशॉट लेना हो अभी भी ले सकते हो। दूसरा ये वाला पेज है, ये सारे के सारे पे आपको बहुत सारे एमसीक्यू और बड़े-बड़े क्वेश्चन इस पे सॉल्व होने वाले हैं आपके पास। चलिए स्टार्ट करते हैं भाई अपन यहाँ पे। सबसे पहले ए मैट्रिक्स दे रखी है, बी मैट्रिक्स दे रखी है, मैंने एमसीक्यू से स्टार्ट किया है इसको, ठीक है, उसी में हम सब्जेक्टिव भी करते रहेंगे। ए मैट्रिक्स टू इंटू टू का ऑर्डर है, Determinant हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स का फाइंड कर सकते हो। अगर मुझे टू इंटू टू का Determinant फाइंड करना होता तो कैसे करते हैं भाई? अगर मुझे Determinant फाइंड करना है ए मैट्रिक्स का तो कैसे करते हैं? दिस इंटू दिस, मतलब two into zero minus this into this, four into two, तो कितना हो गया भाई ये माइनस एट हो गया। बी मैट्रिक्स चाहिए, बी का Determinant चाहिए, Determinant ऑफ बी अगर निकालता तो वन इंटू जीरो माइनस टू इंटू वन तो माइनस टू आता है। ऐसे ही कह रहा है इसमें से क्या इक्वल है, कौन सा इक्वल है? क्या ए का Determinant बी के Determinant के इक्वल है? ये माइनस टू है, ये माइनस एट है, ये इक्वल नहीं है। कह रहा है अगर बी के Determinant को टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो ए के Determinant के इक्वल हो जाएगा। अगर इसे टू से मल्टीप्लाई करता तो बी इसके आता टू टू ज़ा फोर होता, जबकि ये माइनस एट है, नहीं होगा। ये टू है, ये फोर है, फोर टू ज़ा एट होता है, फोर माइनस टू कितना हो गया, माइनस एट हो गया, और ये भी कितना था, माइनस एट था, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा मेरे पास। तो इसमें हमने क्या सीख लिया कि टू इंटू टू का Determinant कैसे फाइंड किया जाता है किसी भी मैट्रिक्स का, और एक एमसीक्यू भी हो गया हमारे पास। आगे अगर हम देखें, कहता है दो Determinant इक्वल है, ये ध्यान रखना, क्या दो Determinant इक्वल है। एक होता है दो matrices इक्वल होती है तो हम कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल रखते हैं कि टू इक्वल टू टू एक्स रख दो सर, Determinant है, साइन का डिफरेंस देखना। तो Determinant अगर इक्वल होते हैं तो मुझे Determinant ही फाइंड करना पड़ता है। दिस इंटू दिस कितना हो गया, टू वन जा टू माइनस फाइव फोर जा ट्वेंटी इक्वल टू टू एक्स की एक्स में करूंगा तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस सिक्सटी फोर और ट्वेंटी फोर कितना हो गया, minus eighteen plus twenty four equal to two x square, ये सिक्स हो गया तो x square equal to three हो गया, तो x equal to plus minus under root three हो गया क्या। तो कौन सा ऑप्शन आ गया मेरे पास, ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन बन गया हमारे पास। क्लियर है? तो ध्यान रखना है, एमसीक्यू बहुत बारी आता है इस पे, और बच्चे क्या करते हैं जल्दी से एक्स वन भी दे रखा होता है इन्होंने, देखो एक्स यहाँ से भी वन मिल रहा है, यहाँ से भी वन मिल रहा है, अगर matrices होती तो, लेकिन Determinant है तो ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करना। द वैल्यू ऑफ Determinant, अब आ गया थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स का Determinant फाइंड करना है। अगर थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स है, मैं किसी भी एक रो या किसी भी एक कॉलम का यूज करके एक्सपेंड करके Determinant फाइंड कर सकता हूं। ये रोज और कॉलम का क्या चक्कर है सर, ध्यान से देखिए। पहले मैं फर्स्ट रो से कर रहा हूं, इस वाली रो से। कैसे? पहला कौन सा एलिमेंट है फर्स्ट रो में, वन, वन लिखा, वन के रो को डिलीट कर दो, सोच लो है ही नहीं, और वन वाले कॉलम को डिलीट कर दो, ये बच रहा है, इसको लिख दो थ्री वन जीरो जीरो। फिर मैं साइन लगाऊंगा माइनस का, फर्स्ट रो में कौन सा एलिमेंट है? टू है, फिर मैं लिख रहा हूं यहां पे टू। अभी माइनस क्यों लगाया बताऊंगा। टू की रो को डिलीट कर दो, टू की रो को भूल जाओ कि कुछ है, और टू के कॉलम को भी डिलीट कर दो। एक दो तीन चार ये दिख रहा है, इसको एज इट इज उतार दो। माइनस वन फोर और जीरो जीरो। फिर क्या है, फोर है फर्स्ट रो में, अब मैं प्लस लिख रहा हूं यहां पे फोर, प्लस लिखा जाएगा, और जो अगर फोर है तो फोर, माइनस फोर होता तो माइनस फोर लिखता। इसकी रो को डिलीट कर दो, इसके कॉलम को डिलीट कर दो, जो बचा वो लिख देते हैं। ये आ रहा है, ये टू इंटू टू की मैट्रिक्स दिख रही है आपको, Determinant दिख रहा है। इसको एक्सपेंड करें जरा, थ्री जीरो जा zero minus zero minus two, this into this करूंगा जीरो माइनस जीरो, फिर फोर आ गया, माइनस वन और माइनस ट्वेल्व हो गया। ये जीरो ये जीरो कितना हो गया, four into minus thirteen equal to minus fifty two आ रहा है क्या कहीं आंसर? A option correct. Sir यहां माइनस लिया, यहां प्लस लिया, पहले वाले में भी प्लस लिया, ऐसा क्यों? ध्यान से समझना जो पहली बार कर रहा है। सबसे पहले हम देखते हैं ऑर्डर क्या है, एलिमेंट का नंबर क्या है। अगर मैं इसकी बात करूं, ये है फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, ये है फर्स्ट रो सेकंड कॉलम बेटा जी, और ये है फर्स्ट रो थर्ड कॉलम है। इसको आप आई जे से डिनोट करते हो। अगर आई प्लस जे का सम इवन होता है तो साइन पॉजिटिव लगाया जाता है। अगर आई प्लस जे का सम ऑड होता है तो साइन नेगेटिव लगाया जाता है। जैसे कि वन प्लस वन कितना आएगा, इवन आएगा, टू आएगा, तो यहां मैंने लगाया था प्लस वन, प्लस पहले लगाया था। इसमें क्या है, first row second column one two है, वन प्लस टू ऑड होता है इसलिए नेगेटिव लगाया है, और वन प्लस थ्री था, इवन था, इसलिए पॉजिटिव लगाया था। तो अगर आप फर्स्ट रो से कर रहे हो तो अपने दिमाग में एक चीज सेट कर सकते हो, प्लस माइनस प्लस ऑलवेज आएगा ही आएगा थ्री इंटू थ्री में, तो उससे भी आप कर सकते हो। ठीक है, तो ये क्लियर है बात, प्लस माइनस प्लस कैसे आया और क्यों आया। चलिए आगे देखते हैं भाई।
एक बहुत प्यारी प्रॉपर्टी है और क्वेश्चन इस पे आते हैं। ए मैट्रिक्स दे रखी है, बी दे रखी है, कह रहे हैं ए बी का Determinant निकालो। तो सर बहुत आसान है, एक काम करते हैं, ए इंटू बी का मल्टीप्लाई करते हैं, जो नई मैट्रिक्स आएगी उसका Determinant निकाल लेंगे, यही तो होगा ना भाई, कर सकते हो। लेकिन इससे भी आसान तरीका है। क्या आसान तरीका है सर? इससे क्या आसान तरीका हो सकता है? ए Determinant इंटू बी का Determinant भी प्रॉपर्टी होती है। ए का Determinant फाइंड करो, कितना आएगा देखो, जीरो, फिर माइनस, ये माइनस टू तो प्लस टू हो गया भाई। इसका देखो माइनस वन माइनस सिक्स तो माइनस सेवन हो गया। तो minus one minus six minus seven दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो two into minus seven equal to minus fourteen हो गया। क्या? लो जी, डी ऑप्शन मिल गया, हो गया आंसर आपके पास। तो जल्दी हो गया ना, ए इंटू बी करके भी यही आंसर आता जो अभी आपके पास आया है, अलग नहीं आता भाई साहब। करना चाहो आप वेरीफाई कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, हमारे पास कह रहा है if there are two values of A, कह रहा है यहाँ पे ए की कितनी वैल्यू है भाई, दो वैल्यू है, which produce determinant equal to 86। जो Determinant क्या प्रोड्यूस करती है 86। ए की कोई भी वैल्यू डाल लो दोनों में से 86 आएगा ही आएगा Determinant में। Then sum of these number, तो ए की जो दो वैल्यूज है उनका सम क्या होगा। Determinant दिया है ना, तो घबराना नहीं है, बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है, Determinant दिया हुआ है तो Determinant सॉल्व करो। फर्स्ट रो से करूं, पहला क्या है वन है, पहला है मेरे पास वन है तो वन लिखो भाई। वन की रो को डिलीट करो, वन के कॉलम को तो मैं डायरेक्ट कर रहा हूं, ये कितना हो गया टू ए स्क्वायर माइनस, फिर ये कितना होता माइनस फोर, तो माइनस माइनस प्लस हो गया भाई। फिर किसका साइन लगाया जाएगा, माइनस का, प्लस माइनस प्लस। एलिमेंट क्या है माइनस टू है, तो माइनस अगर लगाता तो प्लस हो जाता। टू की रो को डिलीट करो, टू के कॉलम को डिलीट करो, तो ये हो गया फोर ए माइनस जीरो। फिर क्या है प्लस फाइव है, फाइव की रो को डिलीट कर दो, फाइव के कॉलम को डिलीट कर दो, तो ये हो गया eight minus zero equal to eighty six. Bracket open करें, two A square plus four plus eight A plus forty minus eighty six equal to zero हो गया। Two A square plus eight A, ये कितना हो गया भाई, फोर्टी फोर में से एट्टी सिक्स चला गया, फोर्टी फोर में से एट्टी सिक्स चला गया तो माइनस का फोर्टी टू आ गया।
टू से डिवाइड कर दूं तो a square plus four a minus twenty one equal to zero आ गया। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है। सब मिडिल टर्म स्प्लिट कर लेते, कर लो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आपको याद हो सम पूछा है, ए क्या है, वेरिएबल है यहाँ पे, सम ऑफ जीरोस याद है आपको, अल्फा प्लस बीटा, जो आपने माइनस बी बाय ए पढ़ा था बचपन में। स्प्लिट करके करना कर सकते हो मैं, लेकिन एक बात याद दिला रहा हूं, जल्दी करना हो। बी कितना है, फोर नहीं है, ए कितना है, वन है, तो minus four is a answer. Sum ही तो पूछा था आपसे, जो ए की दो वैल्यू आ रही है उसका सम कितना है, माइनस फोर आएगा। स्प्लिट करके कर लो, देखो a square plus seven a minus three a minus twenty one, तो ए एक आ रहा है माइनस सेवन, ए एक आ रहा है थ्री, तो देखो इन दोनों का sum minus seven plus three minus four आ रहा है, कितना आ रहा है, माइनस फोर आ रहा है। तो ऐसे करके शो कर दो, ऐसे कर लो, तुम्हारी मर्जी है जो करना हो। तो माइनस फोर करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अगर आप देखोगे Determinant की प्रॉपर्टी में मैंने ये प्रॉपर्टी लिखवा दी है, ध्यान देना। If A is a skew symmetric matrix of order n, odd order की बात कर रहा है। अब अपने बस नोट कर लो, अगर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स जिसका ऑर्डर ऑड है, मतलब three into three like something, odd में ऑर्डर हो, ऑलवेज Determinant का आंसर जीरो आएगा। कितना आएगा? ऑलवेज जीरो आएगा, कुछ और आएगा ही नहीं। नोट कर लो इस बात को। आगे देखें, कहता है determinant plus three equal to zero, x की क्या वैल्यू होगी? तो Determinant बोल रहा था, तो Determinant निकालो भाई। फर्स्ट रो से अगर मैं एक्सपेंड करूं तो कितना होता भाई, टू। डायरेक्ट करेंगे, रो गई कॉलम गई, तो one x minus nine x minus three, row गई कॉलम गई, एक्स माइनस फोर, फिर टू है, रो गया कॉलम गई, nine x minus four x, ये तो सारे ही एक्स में आ रहे हैं, और प्लस थ्री इक्वल टू शून्य। देखो माइनस एट एक्स को टू में कर दूं तो माइनस सिक्सटीन एक्स हो गया। ये कितना था, फोर था, फोर एक्स था, ये गया ये गया, एक्स माइनस फोर एक्स था, minus three x into minus three तो प्लस नाइन एक्स हो गया, फाइव टू ज़ा टेन हो गया, प्लस थ्री।
कितना हो गया, 19 में से 16 गया तो three x plus three equal to zero, then x equal to minus one. कौन सा आंसर आ गया, सी आ गया। तो क्वेश्चन देख के ये नहीं घबराना कि ये Determinant प्लस थ्री का क्या करना है, जब पिछला क्वेश्चन था उसमें क्या हो गया। Determinant की बात करें, Determinant एक्सपेंड करो, कुछ तो मिलेगा, और जब करोगे कुछ तो समझ में आएगा पेपर में, छोड़ना नहीं है। बहुत ही प्यारी प्रॉपर्टी है, बहुत ही प्यारा फॉर्मूला है, सीबीएसई का बहुत दुलारा है, बहुत बारी एग्जाम में आया हुआ है। क्या है फॉर्मूला? कहता है k इंटू ए का Determinant अगर कहीं दिखे, ये इक्वल होता है k raise to the power n into A determinant के। एन क्या है? ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स जो दी होगी, या तो two into two, three into three, जो भी ऑर्डर दे रखा होगा वो एन होगा। टू इंटू टू के तो एन टू है, थ्री इंटू थ्री के तो एन थ्री होगा। इसमें बताओ एन कितना है, थ्री इंटू थ्री के तो एन थ्री है। क्या कह रहा है, थ्री इंटू ए का Determinant, तो के क्या हो गया, के हो गया थ्री। तो अगर के है थ्री बाहर आएगा, एन भी थ्री है, इंटू ए का Determinant, तो twenty seven into determinant of A, कहाँ है भाई आंसर, ए ऑप्शन मिल गया क्या। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। कभी के की वैल्यू दे रखी होती है, अंदर की वैल्यू निकालनी होती है, यहाँ कोई वैल्यू दे दी 27 तो अंदर के दे दिया कि उसने ऐसे बोल दिया k into A equal to twenty seven into A, then k क्या होगा भाई बताओ, ऑर्डर है थ्री इंटू थ्री तो थ्री होता, उल्टा कर देंगे तो, तो इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। फॉर्मूला अगर याद है सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। Area of triangle, area of triangle पे भी क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांस है हमारे पास। एरिया ऑफ ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो कुछ बातें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे पास। एरिया ऑफ ट्रायंगल जब उसने दिया तो तीन पॉइंट के कोऑर्डिनेट दे दिए। अब ये थ्री डी तो है नहीं, टू डी है, X one Y one, X two Y two, X three Y three. कहता है एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालो यूजिंग Determinant. तो क्या करें, एरिया ऑफ ट्रायंगल का जो फॉर्मूला होता है याद कर लो, बड़ा आसान है, याद भी नहीं करोगे तब भी हो जाएगा, एक क्वेश्चन करोगे तुरंत याद हो जाएगा। Determinant या एरिया ऑफ ट्रायंगल भी बोल सकते हो उसको। Half X one Y one one, X two Y two one, ये तो हमें गिवन है। सर ये वन वन कहां से आया? क्योंकि भैया Determinant फाइंड कर रहे हो, Determinant स्क्वायर मैट्रिक्स का होता है। अगर यही डालते क्या ये स्क्वायर मैट्रिक्स बन रही है? नहीं, तो इसलिए यहां पे वन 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 लिख दिया जाता है। ठीक है, तो ये बन गया एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला। अब जब एरिया निकाल रहे हो तो क्या एरिया कभी नेगेटिव में हो सकता है? हो सकता है आपने कभी Determinant एक्सपेंड किया, आपका आ गया नेगेटिव, लेकिन आंसर आप पॉजिटिव ही कंसीडर करोगे। यहां पे क्या रहा है, since area is a positive quantity we always taken the absolute value of the determinant. Negative नहीं लोगे, पॉजिटिव ही लोगे। सेकंड पॉइंट ध्यान से देखना, इफ एरिया इज गिवन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि क्वेश्चन आता है कि एरिया इतना है, के की वैल्यू निकालो, कोई कोऑर्डिनेट मिसिंग कर देता है, तो ये दोनों पॉइंट नोट करना है। Use positive and negative value of the determinant. कह रहे एरिया है थ्री, तो जब यहां पे एरिया लिखोगे तो प्लस माइनस थ्री लगाओगे, वहां पे हमेशा दो वैल्यूज ही आएगी जो भी मिसिंग कोऑर्डिनेट होगा, एक पॉजिटिव लेके करोगे, एक नेगेटिव लेके करोगे, ऑलवेज। क्वेश्चन करेंगे अभी हम, तो ये दोनों पॉइंट आपके पास नोट होने चाहिए। क्वेश्चन देखिए भैया, एरिया ऑफ ट्रायंगल, तीन पॉइंट्स दे रखे, कोऑर्डिनेट गिवन है, एरिया ऑफ ट्रायंगल का हमने फॉर्मूला पढ़ा था, लगाए। कह रहा है area of triangle equal to half x one y one one, x two y two one, x three y three one. ये हमने Determinant बना लिया। एक्सपेंड करना हमने अभी सीखा है, वही करना है जैसे आप एक्सपेंड करते हो। हाफ को बाहर रहने दो, पहला कौन सा है थ्री, थ्री की रो छोड़ो, थ्री का कॉलम छोड़ो, कितना हो गया टू वन जा टू में से वन गया, फिर माइनस एट ये गया, ये गया, minus four minus five minus nine हो गया, फिर वन ले लूं, ये गया ये गया, तो माइनस फोर माइनस टेन, यही है भाई। कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, ये हो गया हाफ, ये हो गया थ्री, ये हो गया नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, और ये हो गया माइनस फोर्टीन, यही है। तो सेवेंटी फाइव में से फोर्टीन चला गया तो sixty one by two square unit answer है क्या भाई ऑप्शन में? स्क्वायर यूनिट जरूर लगाना है क्योंकि एरिया फाइंड कर रहे हो, sixty one by two square unit मेरा आंसर आ गया।
नेक्स्ट देखते हैं, if points are collinear, points collinear है then find the value of lambda. अब ये कोलिनियर कहां से आ गए सर? देखो कोलिनियर का मतलब क्या होता है, एक लाइन पे ए है, बी है, सी है। कह रहा है using determinant find the lambda जा के। अब जब एक लाइन पे है तो एरिया ऑफ ट्रायंगल फाइंड कर सकते हो, क्या तीनों पॉइंट को मिला के ट्रायंगल बनेगा? कभी कभी नहीं। तो ऑलवेज अगर पॉइंट्स कॉलिनियर है तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, इसका मतलब ऑलवेज कितना होगा, area of triangle equal to zero होगा ही होगा। तो इसका मतलब एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला लगा रहा हूं और इक्वल टू क्या रख दूंगा, जीरो रख दूंगा, वैल्यू निकल जाएगी। तो एक कॉलिनियर में एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है जीरो, ये बात याद रखना। तो zero equal to half x one y one one, x two y two one, x three y three one, यही होगा। एक्सपेंड करें, टू को इधर ले जाऊंगा तो जीरो ही हो जाएगा, तो जीरो लिख लूं, टू लिखने की जरूरत ही नहीं। पहला है टू, रो गई कॉलम गई, माइनस वन माइनस फोर, फिर माइनस माइनस थ्री है तो प्लस थ्री कर दूं, ये गया, रो गई कॉलम गई, तो लैम्डा माइनस जीरो हो गया। फिर वन से ले लेते हैं, रो गया कॉलम गया, फोर लैम्डा माइनस जीरो हो गया, तो कितना हो गया भैया, minus ten, three lambda four lambda, तो ये हो गया ten equal to seven lambda और lambda equal to ten by seven. क्या ऑप्शन में है क्या भाई? Option option A option correct है। अच्छा, इसमें एक क्वेश्चन बनता है, कैसा बनता है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन बनता है और बहुत सारे बच्चे गड़बड़ कर देते हैं। क्वेश्चन बनता है लैम्डा की वैल्यू नहीं पूछता, वो आपसे four lambda three lambda like something पूछ लेता है। और फोर लैम्डा पूछा, ऑप्शन में उसने एक दे दिया फोर्टी बाय सेवन और ऊपर टेन बाय सेवन। मैंने लैम्डा निकाला और टिक कराया आया वन मार्क्स के क्वेश्चन में टेन बाय सेवन, जबकि क्वेश्चन में पूछा था फोर टाइम्स ऑफ लैम्डा, जिसका आंसर था फोर्टी बाय सेवन। तो सतर्क रहे, वो आता ना एक टीवी में, सतर्क रहे, तो सतर्क रहे, सोना है जागना है तो सो जाए, सोना है तो जाग जाए, तो वैसे ही सतर्क आपको रहना पड़ेगा, नहीं तो हैप्पी बर्थडे टू यू हो जाएगा आपका। चलिए, ए मैट्रिक्स दी है, कह रहा है एडजॉइंट ऑफ ए का Determinant. सर एडजॉइंट क्या होता है अभी पढ़ाऊंगा, एक फॉर्मूला समझ लेते हैं। ये एमसीक्यू में बहुत प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन आता है, वो तो करे कम से कम।
अगर कभी भी एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स का आपसे Determinant पूछे तो उसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है ए का Determinant फाइंड कर लो और raise to the power n minus one कर दो, खत्म। मुझे इसका Determinant पूछा था, मैं अगर ए का Determinant करके एन माइनस वन कर दूं तो मेरा आंसर आ जाएगा। कैसे देखो, Determinant ऑफ ए निकालोगे, कितना है 2, ये गया ये गया, minus one minus eight, minus one minus eight, फिर माइनस वन, ये गया ये गया, माइनस थ्री माइनस जीरो, फिर है जीरो, तो ये हो गया minus eighteen plus three equal to minus fifteen आ रहा है Determinant ए का। आंसर मिल गया। लो कहां से मिल गया देखो, माइनस फिफ्टीन एन था थ्री माइनस वन, तो टू टू फाइव आंसर आ रहा है क्या कहीं, ये रहा। तो फॉर्मूला अगर याद है तो सॉल्व कर लोगे, फॉर्मूला अगर याद नहीं है तो यही वन मार्क्स का क्वेश्चन तुम पाँच नंबर का क्वेश्चन बना के करोगे। पहले एडजॉइंट एक मैट्रिक्स बनाओगे, फिर उसका Determinant निकालोगे, भाई सब दिमाग का दही हो जाएगा। तो फॉर्मूला याद कर लो जितने आगे लिखे थे, कम से कम तीन से चार एमसीक्यू आपको इन फॉर्मूला बेस मिलेंगे, तीन से चार। इनवर्स ऑफ द मैट्रिक्स निकालना। अब ये इनवर्स कहाँ से आ गया भाई, ध्यान से समझना। इनवर्स मैट्रिक्स, इनवर्स मैट्रिक्स कौन सी होती है? जैसे कि ये एक ए मैट्रिक्स है, एक ऐसा मैट्रिक्स ए इनवर्स, अगर मैं ए में दोबारा मल्टीप्लाई करूं तो वो ऑलवेज आई दे। एक ऐसी मैट्रिक्स आपको फाइंड करनी होती है कि ऐसी मैट्रिक्स बताओ कि ए में मल्टीप्लाई करूं तो वो आई दे दे, ऐसी कौन सी मैट्रिक्स है, जिसे इनवर्स मैट्रिक्स। इनवर्स मैट्रिक्स निकालने से पहले हम दो चीजें समझेंगे, माइनर्स कोफैक्टर्स, और फिर समझेंगे एडजॉइंट ऑफ ए भी, उसी का यूज करके। सबसे पहले अगर इनवर्स निकालना है, अगर इनवर्स पॉसिबल है तो Determinant निकालना पड़ता है। क्यों, ध्यान से समझना। मैंने इसका Determinant निकाला, कितना आ गया, सिक्स माइनस माइनस एट है तो प्लस एट हो गया तो फोर्टीन आ गया।
Determinant हमेशा नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए। क्या? किसके लिए? इनवर्स के लिए। अगर इनवर्स निकालना है तो Determinant कभी भी जीरो नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ए इनवर्स निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वन अपॉन में determinant into adjoint of a matrix, ये फॉर्मूला होता है। अगर Determinant जीरो होता तो ये one by zero not defined हो जाता, इसलिए Determinant कभी भी जीरो नहीं हो सकता था। एक क्वेश्चन हमारे पास ये आता है कि क्या ये इन्वर्टेबल पॉसिबल है, इनवर्स फाइंड करना पॉसिबल है? तो मतलब कि सिर्फ हमें क्या निकालना था, Determinant निकालना था। जीरो नहीं आया, मैं लिख दूंगा यस पॉसिबल है, बस इतना काम खत्म। चलो अब सर और क्या क्या निकालना है अब उसको देख लेते हैं भाई। सबसे पहले मैं आपको सिखा रहा हूं माइनर्स। क्या सिखा रहा हूं? माइनर्स। माइनर्स दो चीजें होती है, एक माइनर्स होता है, एक कोफैक्टर होता है। नाम तो सुना ही होगा, है ना। माइनर्स को कैपिटल एम से डिनोट करते हैं। वन वन। कितने एलिमेंट है? चार है, तो चार ही माइनर्स निकलेंगे और चार ही कोफैक्टर निकलेंगे। One two, two one, two two. अब माइनर्स कैसे निकलते हैं आराम से समझना, क्योंकि इसी पे पांच नंबर का क्वेश्चन बनने वाला है। पहला एलिमेंट है ये, इसकी रो को छोड़ दो, इसके कॉलम को छोड़ दो, तो क्या दिख रहा है? सिर्फ तुम्हें थ्री दिख रहा है, तो थ्री आ गया। फर्स्ट रो सेकंड कॉलम है माइनस टू, उसको छुपाओ, इसके कॉलम को छुपाओ, कितना दिख रहा है? फोर, तो फोर आ गया। सेकंड रो फर्स्ट कॉलम कौन सा है? फोर है, फोर के रो को छुपाओ, फोर के कॉलम को छुपा लो तो माइनस टू दिख रहा है। टू टू में थ्री है, थ्री वाले की रो को छुपाओ, थ्री के कॉलम को छुपाओ तो टू दिख रहा है, तो टू लिख दो। लो जी बन गए माइनर्स। ये है, ये है हमारे माइनर्स। तो सर कोफैक्टर्स क्या होते हैं भाई, जरा ध्यान से समझिए। कोफैक्टर्स को कैपिटल आई सी से और जे से और कैपिटल ए आई जे से भी डिनोट करते हैं, दोनों में से किसी को भी कर लेना। कोफैक्टर्स भी चार निकलने वाले हैं।
तो फिर होता क्या है इन दोनों में डिफरेंस? देखिए फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में क्या है, टू है, टू के कॉलम को छोड़ दो, रो को छोड़ दो, तीन बच रहा है, थ्री लिख दो। अरे सर ये तो आपने यहां भी कराया था, यहां भी वही करा रहे हो, सब्र रखो, समझा रहा हूं। फर्स्ट रो सेकंड कॉलम में माइनस टू था, उसकी रो और कॉलम गया तो चार आ गया, सर चार रख दो। सर ये तो आप सेम ही लिख रहे हो, बिल्कुल सेम लिख दिया, लेकिन सर डिफरेंस क्या हुआ? डिफरेंस है, अब बताता हूं, नोट कर लेना। अगर i प्लस जे का सम ऑड आ रहा है तो आगे चुपचाप नेगेटिव लगा देना अपने आप, माइनर्स के अंदर नहीं, कोफैक्टर्स के अंदर होगा, माइनर्स के अंदर नहीं लगाते, जैसे Determinant में कर रहे थे। मतलब यहां पे सम इवन है तो मैं आगे कुछ नहीं लगा रहा, वहां प्लस लगा हुआ है, ऑड है, ऑड है तो नेगेटिव लगा दूं, ई ऑड है तो एक नेगेटिव और लगा दूं, इवन है तो नहीं, तो ये कितना हो गया माइनस फोर, ये कितना हो गया टू हो गया। लो जी कोफैक्टर्स आ गए। तो माइनर्स में प्लस माइनस नहीं लगाते हैं, कोफैक्टर में प्लस माइनस लगता है। प्लस कहाँ पे, जहाँ पे इवन है वहां प्लस लगेगा, कुछ नहीं भी लगाओगे चलेगा। लेकिन अगर ऑड है इन दोनों का सम तो माइनस पहले ही लगा देना, नहीं तो लास्ट में भूल जाते हो। मैंने बाद में लगाया ना, तुम्हें नहीं लगाने, मैंने डिफरेंस समझाने के लिए लगाया। माइनर समझे, कोफैक्टर समझे, एडजॉइंट पे आते हैं। एडजॉइंट बनाने के लिए हमें कोफैक्टर चाहिए ही चाहिए होते हैं। कैसे, जरा ध्यान से देखो। एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स का मतलब होता है जो कोफैक्टर्स आए उनको अपनी अपनी पोजीशन में बैठा दो पहले इज्जत के साथ। कितना है, पहले थ्री था, फिर माइनस फोर था, फिर टू था, फिर टू था, बिठा दिया इज्जत के साथ बिठाए। अब बोलो एक काम करो भाई, मैं तुम्हारा ट्रांसपोज कर देता हूं। क्या कर देता हूं, ट्रांसपोज। कोफैक्टर्स का ट्रांसपोज करने पे जो मैट्रिक्स बनती है उसी को, उसी को बोला जाता है एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स। तो एडजॉइंट ऑफ ए कितना हो गया, three minus four two two, this is adjoint of a matrix. ये हो गई मेरे पास। तो एडजॉइंट बनाने के लिए कोफैक्टर्स निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इन्वर्स निकालने के लिए कोफैक्टर निकालेंगे, फिर एडजॉइंट बनेगा, फिर इन्वर्स मैट्रिक्स बनेगी। तो अब इन्वर्स मैट्रिक्स का फॉर्मूला क्या था जरा देखो।
इनवर्स कह रहा था वन अपॉन में Determinant, Determinant कितना था 14 into adjoint of a matrix. लो जी, ये इनवर्स मैट्रिक्स बन गए। ये आप होमवर्क में चेक कर सकते हो। इसका मल्टीप्लाई अगर इसमें करता तो आंसर आई मैट्रिक्स 1001 की मैट्रिक्स ही बनती और कुछ नहीं बन सकती। चेक कर सकते हो आप, ठीक है। चलिए आगे, आगे देखते हैं। अच्छा, इसमें एक चीज और बता देता हूं सर, अगर यही क्वेश्चन आ गया एक नंबर में कि एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स बना के दो, तो इतना बड़ा सॉल्व करना पड़ेगा। अगर टू इंटू टू की मैट्रिक्स है, वो एक नंबर में इसलिए दे रहा है क्योंकि इसका शॉर्टकट है, आप यूज कर सकते हो। वो शॉर्टकट क्या है जरा ध्यान से देखना भाई। एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स और ए मैट्रिक्स में जरा कंपैरिजन देखना, बाकी सब भूल जाना। इन दोनों को इंटरचेंज करके लिखा गया है क्या? टू की जगह थ्री और थ्री की जगह टू इंटरचेंज करके डायरेक्ट लिख दो। ये थ्री ऊपर लिख देना, टू नीचे लिख देना, ये तो हो गया। आगे देखो सेकंड में और क्या करना है, आप इन दोनों के साइन को चेंज कर दो। वह माइनस टू है, एडजॉइंट में देखो टू लिखा होगा, देखो यहां फोर था, यहां माइनस फोर लिखा होगा, बन गई एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स। तो मतलब बिना करे भी आप टिक कर सकते हो ऑप्शन को, बिना करे भी आंसर आपको मिल जाएगा, वहीं आप चेक कर सकते हो। तो आपने क्या किया, थ्री और टू को इंटरचेंज, इधर इंटरचेंज होता है डायगोनल में और इधर वाले में साइन चेंज होता है, प्लस की जगह माइनस लगा देना, माइनस की जगह प्लस लगा देना, एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स बन गई। इनवर्स भी पूछे तो Determinant निकाल के सीधा एडजॉइंट यहां डाल देना, इनवर्स बन जाएगा। ये सिर्फ सिखाने के लिए मैंने टू इंटू टू में कराया था। Find the inverse of a the matrix. अब कौन सी ऑर्डर की आ गई, थ्री इंटू थ्री की। इनवर्स निकालना है तो माइनर का कोई काम नहीं है, हम कोफैक्टर ही डायरेक्ट निकाल लेते हैं। माइनर्स आपने सीख लिए ना भाई, बस प्लस माइनस नहीं लगाते, बाकी सब काम वो ही करते हैं। चलो अब थ्री इंटू थ्री की है तो इसका मतलब कितने बनेंगे भाई, मेरे पास नौ कोफैक्टर, नाइन कोफैक्टर्स बनाने पड़ेंगे। पहला पहली रो से बनाए, first row first column, first row second column, first row third column. यहां माइनस लगेगा ना भाई, ऑड है सब। चलो डायरेक्ट करते हैं, ये गया जैसे Determinant सॉल्व करते थे, ये है, इसकी रो छोड़ो, इसका कॉलम छोड़ो, ये दिख रहा है। चलो इस वाले का लिख देता हूँ, बाकी डायरेक्ट करेंगे। क्या बच रहा है, two minus two minus three four, यही दिख रहा है भाई।
एक्सपेंड करो, फोर टू ज़ा एट माइनस, ये कितना हो गया, minus two minus three plus six हो गया, तो एट माइनस सिक्स कितना आ गया, टू आ गया क्या। फर्स्ट रो सेकंड कॉलम कहाँ है, माइनस वन वाला है, वैल्यू मत लिख देना कहीं माइनस वन, वो नहीं मतलब मुझे, उसकी पोजीशन लो बस। ये रहा, ये रहा, zero three minus three four, zero three minus three four expand करता तो माइनस जीरो माइनस ये minus nine minus minus plus nine हो जाता, तो ये हो गया माइनस, ये माइनस नाइन आता, माइनस पहले से इसलिए प्लस नाइन हो गया। फर्स्ट रो थर्ड कॉलम कहाँ है, ये है, इसकी पोजीशन को छुपाओ, इसके कॉलम को छुपाओ, ये बच गई zero three two minus two, zero minus six equal to minus six आ गया। फर्स्ट रो हो गए, अब किसकी बारी आ गई, अब सेकंड रो की आ गई, second row first column, second row second column, second row third column, minus minus लगा दिया पहले। आ जाओ, क्या है, जीरो है, इसकी रो को छुपाते, इसके कॉलम को छुपाते, ये गया ये गया, तो ये हो गया minus four plus four, zero आ रहा है। Second row second column two है, टू की रो छुपाते, टू के कॉलम को छुपाते, ये गया ये गया, तो फोर माइनस सिक्स आ रहा है, माइनस टू आ रहा। सेकंड रो थर्ड कॉलम कौन सा एलिमेंट है, माइनस थ्री है, इसकी रो को छुपाया, इसके कॉलम को छुपाया, ये गया ये गया, तो माइनस टू और प्लस थ्री आता, माइनस टू प्लस थ्री, तो ये वन हो गया, तो ये माइनस वन हो गया। दो रो हो गई, कॉलम पे चले, third row first column, third row second column, third row third column, minus लगा दो। चलो पहला क्या है, थ्री, ये गया ये गया, तो ये कितना आ गया, three minus four, three minus four कितना हो गया, minus one. Third row second column, ये रहा, ये गया ये गया, माइनस थ्री और zero, minus three minus zero कितना हो गया, थ्री हो गया। थर्ड रो थर्ड कॉलम, ये ये टू टू आ गया भाई।
ये मेरे पास क्या बन गए भाई सारे के सारे, ये मेरे पास सारे के सारे बन गए हैं कोफैक्टर्स। सर इनवर्स फाइंड करना था, Determinant फाइंड नहीं कर लेना चाहिए था पहले, कर सकते थे। ओहो सॉरी, बिल्कुल करना चाहिए था भाई, बिल्कुल करना चाहिए था। अभी कर लेते हैं। अगर मैं Determinant फाइंड करता तो कितना आता भाई यहाँ पे मेरे पास, मेरे पास Determinant आता one into two minus one into minus nine और two into minus six. Solve करता तो two plus nine minus twelve, तो माइनस वन आता Determinant. कितना आता? माइनस वन आता मेरे पास Determinant. अब कैसे आता जरा ये भी ध्यान दो। चलो, तो मैं यहाँ पे अभी क्या चाहिए था मुझे, अभी मुझे चाहिए था ए इनवर्स। ए इनवर्स क्या पड़ा था, उसके लिए एडजॉइंट चाहिए था। एडजॉइंट के लिए क्या पड़ा था भैया, कोफैक्टर्स को अपनी अपनी जगह पे डाल दो। तो एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स, अच्छा यहाँ पे Determinant not equal to zero है तो इसलिए इनवर्स फाइंड कर सकता हूं। अपनी अपनी जगह पर डाले, two minus nine minus six, फिर zero minus two minus one, फिर माइनस वन थ्री टू, और इस पूरे का क्या करते तो ट्रांसपोज कर देंगे तो एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स बन जाती। इनवर्स मैट्रिक्स चाहिए थी तो इनवर्स मैट्रिक्स क्या पढ़ी भाई आपने, इनवर्स मैट्रिक्स में कह रहा था कि भाई वन अपॉन में Determinant, Determinant है minus one into adjoint of A, transpose करके डाल दो, two minus nine minus six zero minus two minus one minus one three two. लो जी, ये ए इनवर्स मैट्रिक्स बन गई। माइनस की मल्टीप्लाई अंदर कर देना, ए इनवर्स मैट्रिक्स बन चुकी है आपके पास। क्लियर है? चलो आगे देखते हुए, बोर्ड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, अभी पांच नंबर का क्वेश्चन करा रहा हूं, उसके लिए इनवर्स मैट्रिक्स आना जरूरी था, जो हमने फाइंड करना सीख लिया दो क्वेश्चन में। ए मैट्रिक्स दे रखी है, शो करो कि A square minus five A plus seven I equal to zero के है। सही है, तो मैट्रिक्स का क्वेश्चन है। हाँ, ए स्क्वायर निकालो, फाइव की ए में मल्टीप्लाई करो, सेवन आई निकालो, प्लस माइनस करके जीरो मैट्रिक्स बननी चाहिए, नल मैट्रिक्स, कोई दिक्कत नहीं थी, इसे आप कर लेना। लेकिन आगे देखो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट वहां है, हैंस फाइंड ए इनवर्स।
ए इनवर्स अगर आपके पास कहीं पे आता है यहां पे इस क्वेश्चन के अंदर, तो एडजॉइंट ए से नहीं निकालेंगे। सर अभी तो आपने बताया था कि एडजॉइंट निकालो, Determinant निकालो और कर लो, ये तो टू इंटू टू की मैट्रिक्स है तो बड़ा आसान था, इंटरचेंज करते, साइन चेंज करते, मैट्रिक्स बन जाती है एडजॉइंट की। जब भी ये आए कि शो करो और हेंस फाइंड ए इनवर्स, इसका मतलब वो कह रहा है इसका यूज करके इनवर्स फाइंड करो, इस इक्वेशन का यूज करके। और वो कैसे करे, देखिए ये तो आप जीरो प्रूफ कर लोगे, ए इनवर्स इसमें कहीं नहीं है, तो हम क्या करते हैं, ए इनवर्स की मैं बोथ साइड मल्टीप्लाई कर रहा हूं। सर अगर एडजॉइंट से करते तो बेटा यहां तक के मार्क्स मिल जाएंगे, आगे के मार्क्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि वो कह रहा है कि इसी से सॉल्व करो। ये हो गया ए स्क्वायर और ए इनवर्स का मतलब ए की पावर टू, ए की पावर माइनस वन, पावर ऐड करता तो ए बच जाता। ये ए इनवर्स इंटू ए कितना होता है, आई होता है। अभी प्रॉपर्टी लिखवा देता हूं, ए इनवर्स की आई मैं करूंगा तो ए इनवर्स ही आएगा, इक्वल टू जीरो हो गया। ये मैंने बताया भी था। तीन प्रॉपर्टी नोट कर लो, एक दो। ए इनवर्स इंटू ए लिखवा दी थी, आई होता है। A inverse into I A inverse होता है, आई इंटू ए इनवर्स भी ए इनवर्स ही होता है। ए इंटू आई हो या आई इंटू ए, ए ही होता है। आई का Determinant कितना होता है, वन होता है। तो इसको, इसलिए इसको वन के तरीके से आप याद रख सकते हो। तो ये तीन प्रॉपर्टी बहुत काम आती है। अब देखो आपको ए इनवर्स चाहिए था तो seven A inverse five I minus A के हो गया। Five into I matrix minus A कर दो, जो बने। अब मैट्रिक्स के हिसाब से चल रहे हो, इनवर्स निकल रहा है लेकिन मैट्रिक्स का यूज करके निकल रहा है, Determinant का कोई यूज नहीं रह गया। तो A inverse equal to one by seven कर देना, आपके पास ए इनवर्स निकल जाएगा। सर अगर मैं वैसे निकालता एडजॉइंट से तो क्या अलग आता? अरे भाई ए इनवर्स तो एक ही है ना। अगर आपसे बोलूं कि टू में क्या मल्टीप्लाई करोगे वन आएगा, तो आप बोलोगे सर वन बाय टू ही आएगा, होगा और तो कुछ नहीं होगा। किसी भी तरीके से निकालो वन बाय टू करके ही तो वन आएगा ना, और तो कुछ है ही नहीं। लेकिन उसने जिससे बोला है हमें तो वैसे करना पड़ेगा। इस चीज का मार्क्स है हमारे पास, इसके तीन नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। Examine the consistency of the system of equation. Note करो कुछ बातों को, फिर डिस्कस करते हैं। कंसिस्टेंसी पे यहाँ पे क्वेश्चन नोट करेंगे कुछ चीज़ों को, इस पे ही सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं। कंडीशंस क्या-क्या होती है, देखिए, आपने बचपन में जब टू डी के अंदर क्लास टेंथ के अंदर तीन टाइप्स की लाइंस पढ़ी होगी, इंटरसेक्टिंग लाइंस याद है, नोट कर लेना, ये भी काम आते हैं एमसीक्यू के अंदर। इंटरसेक्टिंग लाइन के अंदर A one by A two not equal to B one by B two के पढ़ा था। ये लाइंस इंटरसेक्ट होती है, जिसे आप यूनिक सोल्यूशन भी बोलते हो, इसे कंसिस्टेंस भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें एक्स वाई जेड आते हैं, एक्स वाई। फिर आपने पढ़ी थी A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two, infinitely many solution. इन दोनों ही सोल्यूशन को कंसिस्टेंट की श्रेणी में रखा जाता है, कैटेगरी में। फिर आती थी नॉन सोल्यूशन पैरेलल लाइंस, जिसकी फॉर्म होती थी A one by A two equal to B one by B two not equal to C one by C two. Sir इसे क्या काम आएगा? अरे भाई वन मार्क्स का क्वेश्चन इसी से सॉल्व हो जाएगा, अगर नहीं टिक ही करना है मेरे को तो उसमें आंसर ही तो लिखना है। अगर मेरे से इससे होता तो मैं यहाँ से लिख दूंगा, काहे मैं इसके चक्कर में पड़ूंगा, प्रॉपर्टी लगाओ, ये लगाओ, वो लगाओ। देखते क्या कह रहा है, अगर थ्री इंटू थ्री का हो तो क्या करते हैं? If determinant not equal to zero, अगर Determinant जीरो नहीं आ रहा तो सीधा ही कंसिस्टेंट होगा, क्योंकि इनवर्स निकाल पाओगे, इनवर्स निकाल पाओगे तो एक्स वाई जेड की वैल्यू निकलेगी। तो अगर determinant not equal to zero है तो आप बोलोगे कंसिस्टेंट है, जीरो नहीं आए, कुछ भी आए, जीरो नहीं आना चाहिए। तो पहली बात तो यहां हो गई, जिसको आप यूनिक सोल्यूशन भी बोलते हो, तो वो यूनिक सोल्यूशन होगा। पता लग गया? चलो, दिक्कत कहां आती है सर? दिक्कत वहां आती है जहां पे Determinant जीरो आ जाता है। अब क्या करें? अब वो इन्फिनाइट है कि नो सोल्यूशन है, कैसे पता लगेगा? यूनिक पे तो determinant not equal to zero आएगा ही आएगा। अभी क्वेश्चन करेंगे तो ज्यादा चीजें समझ में आएगी। अगर Determinant जीरो आ जाता है तो एक स्टेप और करना पड़ता है आपको। क्या आप फाइंड करेंगे adjoint of A into B. Adjoint of A matrix बनाओ, इनटू बी करो, अगर वो जीरो नहीं आएगी मैट्रिक्स, जीरो वैल्यू नहीं, मैट्रिक्स बनेगी ना, अगर वो जीरो मैट्रिक्स नहीं बनती तो आप बोल दोगे कि ये नो सोल्यूशन है, इनकंसिस्टेंट है। क्या हो गया भाई?
यार मेरे को समझ नहीं आ रहा, मैं काम करूँ या इसके पीछे पीछे भागूं। फोन मांगने गया है इसलिए रो रहा है।
अब बात ये आती है adjoint of A into B अगर जीरो आ जाता तो क्या होता सर? जरा इस बात को भी नोट करिए भाई। अगर आपने Determinant जीरो आया पहली कंडीशन, तो Determinant जीरो आने पे हमारे पास दो तरीके के केस बनते हैं, ठीक है। अब जीरो आ गया तो सर ने बोला था कि adjoint of A into B निकालना, एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स बनाई, इंटू बी किया, वो भी जीरो आ गया। इस केस में आप क्या लिखेंगे, नाइदर कंसिस्टेंट और नॉर इनकंसिस्टेंट। The according the system है आइदर इन्फिनाइट और नो सोल्यूशन, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। मुझे नहीं पता भाई, मैंने हाथ खड़े कर दिए, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो सर इतना बड़ा आएगा नहीं, इतना बड़ा तुम्हारे मुझे लगता नहीं आएगा। तो हमने तीन कंडीशन हमें याद होनी चाहिए। अगर ज़ीरो आ भी गया और ये भी ज़ीरो आ गया तो आप लिख दोगे कि क्या है कि ना तो वो इन्फिनाइट है ना ही नो सोल्यूशन है। क्लियर है? क्वेश्चन करते हैं, समझ में आएगा कि कैसे करना है। देखो कह रहा है कंसिस्ट है कि नहीं है कंसिस्टेंस, ये बताना है। अब ये टू इंटू टू का है, दो ही लाइन है ना, तो आप पहले मैंने क्या सिखाया था, छोटा तरीके से भी कर सकते हो भाई अगर एमसीक्यू है तो। A one by A two कितना है, one by two. B one by B two कितना है, टू बाय थ्री। क्या ये दोनों इक्वल है? नहीं है, तो मैं क्या लिख दूंगा भाई, यूनिक सोल्यूशन बोल सकता हूं, कंसिस्टेंट और यूनिक है। हो गया आंसर मेरा, टिक कर दिया मैंने, यूनिक सोल्यूशन है। अब Determinant से अगर आप चेक करते, पहले हम क्या निकालते हैं, Determinant निकालते हैं, कितना आ रहा है। अच्छा, ए मैट्रिक्स कैसे बनाते हैं उस पर भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम ए मैट्रिक्स बनाते हैं। इसमें कैसे बनती है, इनके कॉफिशिएंट्स हैं वन टू टू थ्री। ए का Determinant निकालो जरा, कितना आ रहा है, थ्री माइनस फोर, कितना आ रहा है बेटा, माइनस वन आ रहा है, नॉट इक्वल टू जीरो है तो यूनिक है। क्या था, यूनिक था, सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी तरीका यूज कर लेना। इसमें आते हैं, इसमें अगर हम देखें A one by A two कितना है, one by two. B one by B two कितना है भाई, थ्री बाय सिक्स, ये भी one by two. C one by C two कितना है, फाइव बाय एट। तो ये दोनों इक्वल, ये नॉट इक्वल, तो कौन सा बोलोगे सर, नो सोल्यूशन है, इनकंसिस्टेंट है। अगर यही वन मार्क्स का क्वेश्चन अगर आप बड़े से करोगे तो टाइम ज्यादा लगेगा, टिक करना हो तो इससे करोगे, लेकिन हम बड़े से भी करते हैं।
क्योंकि थ्री इंटू थ्री का क्वेश्चन भी आ सकता है भाई, ज़्यादा वेटेज में, एक नंबर में नहीं। मैंने Determinant निकाला, ए मैट्रिक्स बनाई, तो कितना आ रहा है वन टू थ्री सिक्स, तो Determinant सिक्स माइनस सिक्स जीरो आ गया। अब जीरो आ गया तो क्या निकालना था, adjoint of A into B matrix बनानी थी। तो मैंने क्या बनाई, मैंने एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स बनाई। टू इंटू टू किया तो जल्दी बन सकती है, कैसे, इन दोनों को इंटरचेंज करो सर, छः एक, इन दोनों को साइन चेंज करो, माइनस टू माइनस थ्री। फिर क्या करना था, फिर इंटू बी करना था। फॉर्मूला जरूर नोट किया करो बहुत अच्छे से, इंटू बी लिखूं दोनों को। बी मैट्रिक्स कौन सी होती है, बी मैट्रिक्स होती है जो इक्वल टू में होता है, उससे बनती है फाइव एट। मल्टीप्लाई करे करो, ये हो गया भाई थर्टी और ये कितना हो गया भाई माइनस ट्वेंटी फोर, ये कितना हो गया थर्टी, फर्स्ट रो की फर्स्ट कॉलम में हो गई ना, अब सेकंड रो की किस में कर लिया, फर्स्ट कॉलम में, ये हो गया माइनस टेन और ये कितना हो गया प्लस एट। क्या ये जीरो मैट्रिक्स बन रही है, क्या ये जीरो मैट्रिक्स बन रही है? सर नहीं बन रही। अब जब ये जीरो के इक्वल नहीं है मैट्रिक्स, तो इसका मतलब क्या पढ़े थे हम, पढ़े कि ये नो सोल्यूशन होता है, इनकंसिस्टेंट होता है। दिक्कत कहाँ आती, अगर ये भी जीरो बन जाता तो फिर बोलता ना तो ये इन्फिनाइट है ना ही नो सोल्यूशन की कैटेगरी में चली जाती है। अभी मैं लिख सकता हूँ नो सोल्यूशन। तो थ्री इंटू थ्री का अगर क्वेश्चन होता तो फिर मैं ऐसे नहीं कर सकता था, फिर तो मुझे ये पूरा सॉल्व करना ही पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन आपका होमवर्क में है थ्री इंटू थ्री का। पहले आप Determinant निकालेंगे, वहां से आप देखेंगे क्या करना है आगे, ठीक है। चलिए होमवर्क में करना। अब आते हैं हम पांच नंबर के क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, तो थोड़ा सा टाइम बचाने के लिए मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए थोड़ा सोल्यूशन पहले ही डाल दिया है। देखिए इसमें तीन तरीके की मैट्रिक्स बनती है। पहली हमने क्या सीख ली, ए मैट्रिक्स सीखी। कहाँ से बनती है बाबू, वो बनती है एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट से। तो अगर मैं ए मैट्रिक्स बनाता तो क्या बनती, देखो two minus three five, two minus three five.
बी मैट, अ, फिर three two minus four, three two minus four, फिर one one minus two, one one minus two. Sir ये तो दे ही रखी है, बिल्कुल दे रखी है, सेम ही दे रखी है, दे रखी है। कह रहा है फाइंड ए इनवर्स। इनवर्स के लिए क्या चाहिए? कोफैक्टर्स। कोफैक्टर से क्या बनेगा? एडजॉइंट। सबसे पहले क्या चाहिए होता है? Determinant. तो Determinant जब हमने एक्सपेंड किया तो वो आ रहा है माइनस वन। मैंने पहले ही कर दिया है तुम लोगों के लिए, ठीक है, टाइम बचेगा थोड़ा सा, इसलिए वीडियो थोड़ी छोटी हो जाएगी। फिर मैंने कोफैक्टर्स भी निकाल रखे हैं, आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कोफैक्टर्स के लिए एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स बना रहा हूं। सबको अपनी अपनी जगह पे डाल दे। कितना है? Zero two one, minus one minus nine minus five, two twenty three और थर्टीन। और इसके लिए इसका क्या करना पड़ता है भाई? ट्रांसपोज। तो एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स क्या बन गई? Zero two one minus one minus nine minus five two twenty three thirteen, ये बनेगी। सर फिर एक्स वाई जेड कैसे निकालेंगे, ये तो अभी तक आपने बताया ही राज की बात। दो मैट्रिक्स हमें पता है, ए मैट्रिक्स मुझे पता है कि, अ, कॉफिशिएंट से बनती है, बी मैट्रिक्स किससे बनती है? बी मैट्रिक्स बनती है इक्वल टू से। जरा ध्यान से समझना, ए मैट्रिक्स ये रही और एक्स मैट्रिक्स बनती है वेरिएबल से। ध्यान से देखिए, ए है, एक्स है, बी है, तीन मैट्रिक्स बन गए। अगर आप बहुत ध्यान से देखें, ऑब्जर्व करें, तो A X equal to B की फॉर्म में क्वेश्चन गिवन है मुझे। कैसे? इसकी एक्स इसमें मल्टीप्लाई करना, रो की कॉलम में two x minus three y plus five z, यही है, इक्वल टू बी। बी में कौन सा एलिमेंट था? इलेवन था, आ गया है ना। हमें कौन सी मैट्रिक्स फाइंड करनी है? हमें एक्स मैट्रिक्स फाइंड करनी है, एक्स वाई जेड की वैल्यू। तो मैं डायरेक्ट अगर चाहूं पेपर के अंदर टाइम बचाने के लिए, तो मैं इसे x equal to A inverse into B लिख सकता हूं। लेकिन कैसे सर? मैंने को एक्स चाहिए था, तो मैंने क्या किया, ए इनवर्स से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर दिया।
A inverse into A I होता है, A I into X X होता है, तो x equal to A inverse into B बन गई। तो आप एग्जाम में डायरेक्ट भी कर सकते हो। मतलब कि अगर मुझे एक्स मैट्रिक्स चाहिए तो मुझे ए इनवर्स मैट्रिक्स फाइंड करनी ही पड़ेगी, जो कि हम कर रहे हैं। ए इनवर्स के लिए आपने क्या पढ़ा था? वन अपॉन में determinant into adjoint of A. आ गया। हमें एक्स मैट्रिक्स चाहिए, x equal to A inverse minus के अंदर मल्टीप्लाई इंटू बी मैट्रिक्स के। बी कितना है? 11 माइनस फाइव माइनस थ्री। ये करें मल्टीप्लाई रो की कॉलम में, जीरो इलेवन जा जीरो माइनस फाइव और प्लस सिक्स। फिर सेकंड रो की फर्स्ट कॉलम में करेंगे ट्वेंटी टू माइनस का माइनस फोर्टी फाइव और माइनस कितना हो गया सिक्सटी नाइन। हम्म, ज़्यादा बड़ा नहीं हो गया, कुछ गड़बड़ तो नहीं करी भाई। टू तीनों नेगेटिव के कैसे आ गए, माइनस टू, चेक करना भाई कोई गड़बड़ तो नहीं है। Zero two one minus one minus nine minus five two twenty three और थर्टीन, टू ट्वेंटी थ्री और थर्टीन था, two twenty three thirteen minus two minus nine minus twenty two minus forty five minus sixty nine. एक मिनट चेक करते हैं। फिर इसकी की माइनस इलेवन हो गया, ये माइनस ट्वेंटी फाइव हो गया और ये प्लस थर्टी नाइन हो गया। ऐसे ही है, इसमें कुछ गड़बड़ लग रही है। ये कौन से, ये रहे तीनों, ये, ये तीनों। एक बार इसको चेक करें। ये फर्स्ट रो कौन सा है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, ये गया, ये गया, minus six plus four minus two, तो टू था, ठीक था।
फिर कौन सा था, सेकंड रो सेकंड कॉलम का, सेकंड रो सेकंड कॉलम ये रहा, ये गया, ये गया, माइनस फोर माइनस फाइव तो माइनस नाइन आता, ये भी ठीक था। फिर कौन सा था, थर्ड रो सेकंड कॉलम ये था, ये गया, ये गया, minus eight, third row second column है ना, माइनस एट हो गया और माइनस कितना था, ये गया minus eight minus fifteen, minus है तो प्लस ट्वेंटी थ्री ही है। अरे ये, ये माइनस ट्वेंटी थ्री आएगा ना, माइनस की मल्टीप्लाई यहाँ नहीं करी, अरे इतना कुछ चेक कर लिया, ये माइनस ट्वेंटी थ्री था, माइनस ट्वेंटी थ्री है तो minus minus plus sixty nine हो जाता, इतना बड़ा हो गया। चले चेक करें ये कितना हो गया भाई, ये आ गया मेरे पास इक्वल टू में माइन प्लस वन, ये कितना हो गया सिक्सटी सेवन प्लस टू, और ये हो गया थर्टी सिक्स हो गया, तो ये प्लस थ्री, ये किसके इक्वल था, एक्स वाई जेड के। तो एक्स वन है, वाई टू है, जेड थ्री है। चेक कर सकते हो ऐसे क्वेश्चन में, ये फायदा बहुत रहता है पांच नंबर के। इक्वेशन में डालो, एक्स वन था, टू वन जा टू, वाई कितना था, टू था, थ्री टू जा सिक्स, और जेड कितना थ्री, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस टू सेवनटीन में सिक्स के इलेवन आ गया, वेरीफाई हो गया। तो पांच नंबर के क्वेश्चन में हमें इस बात का फायदा खूब रहता है। आगे देखें सर, ये तो सेम क्वेश्चन ही आपने दे दिया, ए मैट्रिक्स है, ए इनवर्स निकालना है और hence solve the system linear equation. देखने में बाबू सेम है, सेम है नहीं, कैसे देखे, देखो ए मैट्रिक्स जो एक्चुअल में आप इससे बनाते हो ना, कितनी बनती, वन टू वन, यहां होना चाहिए था, है क्या सर? नहीं है। माइनस वन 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 रो में होना चाहिए था, है क्या सर? नहीं है। ये क्या गड़बड़ है, गड़बड़ हो गई। ध्यान देखो, वन टू वन रो में होना चाहिए था, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो तो कॉलम में है। माइनस वन वन कॉलम है, वन माइनस थ्री वन सर ये फिर देखो आप ए मैट्रिक्स इसको मानते हो, मानते हैं सर, लेकिन उसने तो ए इसको बोला है ना, बोला है, इसी का ए इनवर्स निकालने को बोल रहा है, बोल रहा है, तो जिसका इनवर्स निकालना है मैं तो उसी का निकालूंगा ना, मैं इसका क्यों निकालूंगा? पहली बात तो ये है ना, क्योंकि उसके मार्क्स दे रहा है मुझे। अब भैया तुम्हारा नाम हमारे पिताजी ने जो रखा वही है, और उन्होंने तुम्हारे नाम पे चार करोड़ रुपए कर दिए तो तुम्हारे नाम पे ही आएंगे ना। तो जिसको जो नाम दिया उसी का इनवर्स निकालने को बोल रहा है, तो उसी का तो इनवर्स निकालूंगा ना मैं, इसका थोड़ा निकाल दूंगा, मार्क्स तो उसी के मिलेंगे। तो हम उसका इनवर्स निकालते हैं। अब जब इनवर्स निकाल रहे हैं तो एडजॉइंट ऑफ ए चाहिए था, वो मैंने दिया हुआ है। Determinant निकाल ले, चलो Determinant अगर हम देखें तो कितना आता भाई, मेरे पास आ जाता फोर प्लस फाइव प्लस वन, जो कि आ रहा है टेन, जो कि नॉट इक्वल टू जीरो के। अब मुझे इनवर्स चाहिए था, तो इनवर्स इक्वल टू वन अपॉन में determinant into adjoint of A, उसका ट्रांसपोज करके भी दे रखा है, सीधा यूज कर ले, थोड़ा वीडियो छोटी हो जाएगी। ये आ गया। पांच नंबर का क्वेश्चन था, तीन नंबर पक्के। लेकिन कहानी पे ट्विस्ट कहाँ आया, कहानी में ट्विस्ट यहां आया, कहता है hence find inverse, solve the system of equation, find A inverse, then इसका यूज करके सॉल्व करो सिस्टम। इसका नहीं, जो है भैया उसका यूज करके बताओ, जैसे अभी पीछे क्वेश्चन किया था। अब कैसे करें सर, हमने तो यही पढ़ा कि अगर मुझे एक्स मैट्रिक्स चाहिए तो ए इनवर्स इंटू बी करते हैं। ए इनवर्स मतलब कौन सी मैट्रिक्स, जो यहां से बनती है, ट्रांसपोज वाली नहीं, ये तो इसका ट्रांसपोज थी। तो क्या करें, ध्यान रखना, इस बहुत सिंपल सी, बहुत कंफ्यूज नहीं करूंगा मैं। जो मैट्रिक्स बननी चाहिए थी और जो दे रखी है, अगर वो ट्रांसपोज दे रखी है तो आप लास्ट में क्या करेंगे, सिंपल सी बात बता रहा हूं, x equal to A inverse का ट्रांसपोज इंटू बी कर देना, बस। इनवर्स तो निकाला ही है, उसका ट्रांसपोज इंटू बी कर दो, एक्स मैट्रिक्स फाइंड हो जाएगी। मतलब आप क्या करेंगे, क्यों ये भी देख लो, एक प्रॉपर्टी होती है ए इनवर्स का whole transpose equal to A transpose का इनवर्स की होती है, ये एक प्रॉपर्टी होती है। तो अगर मैं यहाँ पे एक्स वाई जेड की वैल्यू डालता एक्स मैट्रिक्स की, और ए इनवर्स का क्या करना है, ट्रांसपोज, ए इनवर्स वो रहा, और ए इनवर्स तो अच्छा निकाला ही नहीं, ए इनवर्स का ट्रांसपोज निकालते तो कितना होता, मतलब मेरे पास अगर मैं ए इनवर्स का ट्रांसपोज निकालता तो वन अपॉन में टेन इंटू एडजॉइंट ऑफ, यही तो होता।
यही था। लेकिन मुझे इसका क्या चाहिए, मुझे इसका ट्रांसपोज चाहिए, तो मैं यहाँ पे इसका ट्रांसपोज डाल दूँ भाई। Four two two minus five zero five one minus two three into B. B कितना है भाई इक्वल टू में फोर जीरो टू। अगर ट्रांसपोज दिया हो तो ए इनवर्स जो निकालना था उसका क्या करेंगे, लास्ट में ट्रांसपोज कर देंगे। बस इतनी सी ही बात याद रखनी है, इतना कंफ्यूज मत होना क्वेश्चन को लेके, ठीक है। अब अगर मैं मल्टीप्लाई कर देता तो मेरा कितना आता, सिक्सटीन प्लस टू एटीन आ जाता, और ये एट, एट में से फोर गया तो टू आ जाता, एट में से फोर गया फोर हो गया, ये एट प्लस कितना हो गया सिक्स, फोर्टीन, तो ये हो गया एटीन बाय टेन मतलब nine by five, two by five और सेवन बाय फाइव। फ्रैक्शन में आ रहा है भाई, फ्रैक्शन में आ रहा है। चेक कर लेते हैं, चेक कहाँ करें, चेक चलो यहाँ कर लेते हैं अपन। नाइन बाय फाइव इसमें चेक कर रहे हैं, प्लस टू बाय फाइव का इसमें तो फोर बाय फाइव हो गया, और फिर प्लस जेड, जेड कितना सेवन बाय फाइव, तो कितना हो गया थर्टीन ट्वेंटी बाय फाइव, मतलब कि जो कि फोर के इक्वल आ रहा है। तो इसका मतलब मेरा आंसर बिल्कुल सही हो गया। तो पाँच नंबर में मैंने दूसरे टाइप का क्वेश्चन बताया है। सर बोर्ड में कभी आया ऐसा क्वेश्चन? बहुत बारी आया भाई, बहुत बारी आया। तीसरे टाइप का क्वेश्चन पाँच नंबर में, ये भी बोर्ड में कई बारी आया। कहता है determine the product and use the solve. कहता है प्रोडक्ट करो और सिस्टम ऑफ इक्वेशन को सॉल्व करो। एडजॉइंट नहीं निकालने को बोल रहा है यहाँ पे, कह रहा है जो प्रोडक्ट आएगा उसका यूज करके सॉल्व करो। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले आप क्या करते हो, आप मैट्रिक्स बनाते हो भाई, A B C, A B और एक्स। ए मैट्रिक्स क्या बनती, वन माइनस वन वन, कहाँ है ये नहीं है, one minus two minus two two one three, this is A. B equal to वाले से बनती है, इसको सी बोल दो, जो नाम बच गया उसको दे दिया। अगर इसको ए बोला होता तो उसको कुछ और मान लेता। कहता है सी इंटू ए करो, पहले सी की मल्टीप्लाई ए में करिए, करो भाई बोल रहा तो।
Minus four plus four plus कितना है एट। इसमें खास बात बता रहा हूं मैं, ऐसे टाइप के सब क्वेश्चन में ऐसे टाइप के अगर प्रोडक्ट की बात करें, ये आ रहा है एट, टाइम बच जाएगा। यहाँ मैं ज़ीरो लिख रहा हूँ, ये ज़ीरो लिख रहा हूँ, ये ज़ीरो है, ये एट है, ये ज़ीरो है, ये ज़ीरो होगा, ये ज़ीरो होगा, ये एट होगा, करके चेक कर लेना चाहे। जहाँ तो वो आई मैट्रिक्स बनेगी, जहाँ डायगोनल में कुछ सेम वैल्यू आएगी जिसको हम स्केलर मैट्रिक्स भी बोलते हैं। तो इसमें से एट कॉमन आ गया, तो अंदर क्या बचता, one zero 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 one zero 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 one, जिसको मैं आई मैट्रिक्स बोल सकता हूँ। आप जरा ध्यान से देखिए, अपने को तो एक्स मैट्रिक्स चाहिए जो कि इक्वल होती है ए इनवर्स इंटू बी के। अपने को तो ए इनवर्स चाहिए। क्या था, प्रोडक्ट तो आ गया, पांच नंबर का क्वेश्चन था, दो नंबर तो मिल गए। इसका यूज करो। यूज मतलब ए इनवर्स इससे कैसे फाइंड कर सकते हैं, कर सकते हैं। देखो मैं क्या करूं, ए इनवर्स से बोथ साइड, वैसे तो मैं डायरेक्ट भी लिख सकता था, कैसे direct, sir C equal to ये कितना था, एट आई था, C equal to eight inverse into I और one by eight equal to A inverse के सी। आप ए इनवर्स की बोथ साइड मल्टीप्लाई करके भी कर सकते हो दिखाने के लिए। तो कहता है ए इनवर्स क्या है, one by eight times into C matrix के, मतलब कि A inverse equal to one by eight into C matrix. C कहाँ है, ये रही, सी से इंटू कर दो, minus four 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 minus seven one three और फाइव माइनस थ्री माइनस वन के, ये ए इनवर्स बन गई। हो गया क्वेश्चन सॉल्व भाई। इस टाइप का क्वेश्चन आने का मतलब है कि आपकी बल्ले बल्ले हो जाना, क्योंकि ना तो इसमें एडजॉइंट निकालना है, ना प्लस माइनस की टेंशन, कोफैक्टर निकालो, एडजॉइंट बनाओ, ट्रांसपोज करो, इसे करना ही नहीं, सब दिया हुआ है, सिर्फ आपको मल्टीप्लाई करना है और मल्टीप्लाई भी बहुत सिंपल बनेगी। तो x equal to A inverse कितना है, minus four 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 minus seven one three five minus three minus one into B, B कितना है फोर नाइन वन। लो मल्टीप्लाई करो, one by eight minus sixteen plus thirty six plus four minus twenty eight plus nine plus three twenty minus twenty seven minus one. तो ये कितना हो गया, फोर्टी में से सिक्सटीन गए तो ट्वेंटी फोर आ गया, माइनस सिक्सटीन आ गया और ये माइनस एट आ गया, मतलब कि इसकी वैल्यू आ गई तीन, ये माइनस दो, ये माइनस एक आ गया। तो x three, y minus two, z minus one आ गया। क्या चेक करें, चेक करोगे पहली इक्वेशन में फिर से चेक करते हैं, x कितना है थ्री, y है माइनस टू और z है माइनस वन, तो ये three plus two five, five में से वन गया तो फोर आ रहा है क्या, फोर आ रहा है क्या, तो सॉल्व हो गया। तो तीन टाइप्स के क्वेश्चन बन सकते हैं, तीनों मैंने करा दिए, तीनों में से एक टाइप का क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांस है, 95% से ज़्यादा चांस रहते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत प्यारा है और बहुत सारे बच्चे इन क्वेश्चन में गड़बड़ करते हैं इस टाइप के। एक मैट्रिक्स दी है, ए निकालना है, फिर एक और दी है, फिर एक और मैट्रिक्स दी है। अब सर एक काम करते हैं, हम ये मैट्रिक्स को लेट कर ले ए बी सी डी या एक्स वाई जेड लाइन में कर सकते हो, लेकिन बड़ा नहीं हो जाएगा। पहले इसकी ए में करते, फिर जो आता तीसरी में करते, फिर इक्वेट करते, बहुत टाइम लगेगा। तो क्या करने का तरीका है आसान, ऐसे क्वेश्चंस में जरा ध्यान से समझना, लेकिन ये तभी यूज करोगे जो बता रहा हूं जब इक्वल टू आई मैट्रिक्स की फॉर्म में दे रखा हो या स्केलर कि कुछ कॉमन ले लो। इसको मैंने बी बोला, ये ए है, ये सी है, तो क्या ये है इस तरीके से। मैंने क्या किया, पहले इसमें अगर डायरेक्ट की बात करूं मैं सिखाता हूं, तो क्या मैं इसको ए मैट्रिक्स चाहिए तो मैं क्या इसको ऐसे नहीं लिख सकता, B inverse into C inverse भी तो लिख सकता हूँ। उधर जाता तो इनवर्स हो जाता, इंटू आई करता तो सेम ही आता। डायरेक्ट टाइम कम हो तो आप यूज कर सकते हो। सर पूरा दिखाना हो तो फिर क्या करेंगे, एक एक करके करते। बी इनवर्स की पहले मैं क्या करता भाई, मल्टीप्लाई करता, दूसरे में सी इनवर्स की करता। ये कितना हो गया, आई हो गया, ये कितना हो गया, आई हो गया, B inverse into I, B inverse हो गया, इंटू सी इनवर्स हो गया। ये आई इंटू आई आई होता है और ए में करूंगा तो A equal to B inverse into C inverse हो गया। बी इनवर्स फाइंड कर सकते हो, टू इंटू टू का एडजॉइंट तो फटाफट निकल जाएगा इंटरचेंज करके। जैसे अगर मैं निकालता तो कितना आता, Determinant आता फोर में से थ्री गया वन, इनवर्स चाहिए, दोनों को इंटरचेंज करता, इन दोनों के साइन चेंज कर देता। सी का चाहिए, सी का Determinant कितना है, minus plus nine minus ten minus one, plus nine minus ten minus one, minus आगे लगा दूं, और इसका minus three minus three minus two minus five. लो जी, सी इनवर्स बन गया। मल्टीप्लाई कर लो, ए मैट्रिक्स आ गई। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखना, वन मार्क्स के क्वेश्चन में हमसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाता है, क्या जरा ध्यान से देखिए, नॉर्मल क्वेश्चन पे आते हैं, ये रहा। जैसे कि अगर ध्यान रखना वन मार्क्स में आता है, Determinant जो होता है वो ऑलवेज, अगर मैं फर्स्ट रो से सॉल्व कर रहा हूं, मान के चल रहे हैं, फर्स्ट रो का एलिमेंट ले, उसका कोफैक्टर, तो ऑलवेज Determinant आता है। मतलब अगर मेरे पास कोफैक्टर्स है, जैसे आपने देखा होगा कि मैंने यहाँ से Determinant निकाला होगा, तो मैंने डायरेक्ट निकाल दिया। कैसे निकाला? मैंने क्या किया, कोफैक्टर्स निकाले हुए थे मेरे पास। अच्छा, ये तो इन्होंने यहाँ दिया ही हुआ था, ठीक है। अगर मैं निकालता तो देखो जरा ध्यान से देखोगे, पहला कितना है, टू है, कोफैक्टर कितना है, जीरो, तो टू जीरो ज़ा जीरो हो गया। माइनस थ्री की टू में करता तो माइनस सिक्स आ जाता, फाइव की वन में करता तो फाइव आ जाता। देखो माइनस वन आ रहा है क्या? कंडीशन, जिस भी रो के आप एलिमेंट ले रहे हो उसी के कोफैक्टर का मल्टीप्लिकेशन ऑलवेज Determinant होता है। ये क्वेश्चन सब कुछ दे देगा, चार वो दे देगा हमें ऑप्शन, क्या का Determinant वाला कौन सा ऑप्शन सही है, तो वो जो भी रो होगी उसी के कोफैक्टर्स के एलिमेंट होने चाहिए, उसी के कोफैक्टर और एलिमेंट दोनों सेम होने चाहिए। अगर सर चेंज कर दे, यहाँ पे कोई और रो के एलिमेंट लिख दे और कोफैक्टर किसी और रो के लिख दे, तो आंसर ऑलवेज जीरो आता है। कितना आता है? ऑलवेज जीरो लिख देना। पूछे Determinant का आंसर क्या है भैया इसमें, अगर ऐसी ऐसी कंडीशन है तो जीरो होगा। क्लियर है? तो हर टाइप के मैंने इसमें क्वेश्चंस आपको करा दिए हैं, ठीक है। तो अब हमारा Determinant हो गया खत्म।